नमस्ते, आज हम लोग राजस्थान का Current Affairs पढ़ने वाले हैं मार्च का। और लास्ट जो फरवरी का राजस्थान का Current Affairs पढ़ा था उसमें गलती ये हो गई थी कि पीछे क्वेश्चंस की फोटोग्राफ अटैच करनी भूल गए थे। तो आज मैं मार्च और फरवरी दोनों के क्वेश्चन जो एग्जाम में आ रखे हैं ना अभी, वो एक साथ कराऊंगी, ठीक है। तो अपन क्या करते हैं, आज की क्लास को शुरू करते हैं बहुत अच्छे से। तो देखो, पहली चीज, पहली चीज क्या दे रखी है आराम से, पहली चीज, और देखो पिछला सारा कुछ रिवाइज करते रहना, मैं कभी भी आपको चलती क्लास में पिछला कुछ भी पूछ सकती हूँ, ठीक है। तो देखो पहला हम पढ़ रहे हैं मार्च 2024 का Current Affairs, ठीक। अब मार्च 2024 के Current Affairs में पहली जो इंपॉर्टेंट बात है ना वो क्या है कि राजस्थान में लोकसभा चुनाव जो है वो कितने चरणों में संपन्न हुआ है, दो चरणों में। तो यहाँ से निकालो, और सबसे पहली बात जो हमें याद रखनी है ना वो क्या याद रखनी है कि दो चरणों में राजस्थान में लोकसभा चुनाव हुआ है, ठीक। फिर हमें याद रखनी है कि ये कौन सी लोकसभा के लिए हुआ है, तो ये हमारी 18वीं लोकसभा के लिए हुआ है, ठीक। अब फिर याद रखना है कि ये दो चरण में कौन-कौन सी आपके डेट आती है। तो इन दो चरणों में जो आपकी डेट आ रही है वो आ रही है 19 अप्रैल और 26 अप्रैल। अगली इंपॉर्टेंट बात ये है, उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि 19 अप्रैल को कितनी सीटों पे इलेक्शन हुआ था और 26 अप्रैल को कितनी सीटों पे इलेक्शन हुआ था। तो 19 अप्रैल को आपके 12 सीट पर, कितनी सीट पर चुनाव हुआ था, 12 सीट पर। और 26 अप्रैल को कितनी सीटों पे चुनाव हुआ है, तो 13 सीट पर इलेक्शन हुआ है, ठीक। तो बहुत सिंपल है, क्या करना है आपको, एक सिंपल सी चीज याद रखनी है कि भारत के अंदर, सॉरी राजस्थान के अंदर लोकसभा चुनाव का सीजन चल रहा था और लोकसभा चुनाव जो है 18वीं लोकसभा के लिए हमें कराना था। दो चरण में कराया हमने, 19 तारीख को कराया, 19 अप्रैल को और 26 अप्रैल को कराया। 19 अप्रैल को हमने 12 सीट पे कराया और 26 अप्रैल को हमने कितनी सीटों पे कराया, 13 सीटों पे। फिर देखो बांसवाड़ा के बागीदौरा जो कि एक एसटी सीट है पर विधानसभा उपचुनाव भी 26 अप्रैल 2024 को संपन्न हुआ। अब गौर से सुनना, एग्जामिनर आपको ये भी पूछ सकता है कि इन्हीं लोकसभा चुनाव के साथ वह कौन सी सीट थी जनजाति के लिए आरक्षित जिस पर विधानसभा के लिए उपचुनाव भी कराया गया 26 अप्रैल को। तो याद रखना ये बांसवाड़ा का बागीदौरा था। इस सेक्शन से क्वेश्चन आया नहीं है, अब क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि फिर से विधानसभा के उपचुनाव क्या हुए हैं, एक बार शुरू हुए हैं। तो बहुत कूल एंड का, काम रह के हमें याद रखना है। कैसे याद रखना है कि हम जो है लोग 18वीं लोकसभा के लिए इलेक्शन हो रहे हैं। 18वीं लोकसभा के लिए जो इलेक्शन का स्टेज है राजस्थान के अंदर वो दो स्टेज का रहना है, एक 19 अप्रैल को, एक 26 अप्रैल को। जल्दी से टाइप करो कि 19 अप्रैल को आपका कौन सा कितना सीटों का होगा और 26 अप्रैल को कितना सीटों का होगा। Then आपने ये भी याद रखना है कि जो विधानसभा उपचुनाव एसटी सीट का कौन सा 26 अप्रैल को हुआ है।
और मैं बहुत खुश हूँ जब मैं वापस जब ऑन एयर हो जाता है वीडियो, उसके बाद जब मैं आपके कमेंट सेक्शन में जाके देखती हूँ या लाइव चैट में चेक करती हूँ, आप लोगों में एक चीज़ बहुत अच्छे से सुधरी है और ये सुधार बहुत बढ़िया है। आप लोग लगातार टाइप करते हैं कि इसका आंसर ये होगा, लाइव चैट में भी करते हैं, एक दूसरे से बात नहीं करते, सिर्फ फोकस रखते हैं अपने एग्जाम पर। ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी और इस सुधार को बनाए रखिएगा। हाँ, जो कोई टाइप नहीं कर पाता, हो सकता है कि वो अपनी कॉपी में लिख रहा होगा, तो उनको भी वेल डन। और ऐसे ही चीज़ें समझकर याद करते जाना है, मस्त छोटा छोटा करके, तो देखना निश्चित इस एग्जाम में आपको निराशा हाथ नहीं लगेगी। तो हम आगे चलें, चलो। हाँ, अब आगे बढ़ने से पहले पिछले का रिवीजन करना बहुत जरूरी है, तो हम लिख लेते हैं हमारी आठ अठारहवीं लोकसभा के लिए हमें क्या कराने हैं, राजस्थान में चुनाव कराने हैं। चुनाव कब कब कराने हैं? एक कराना है हमको 19 अप्रैल को और एक कराना है हमें 26 अप्रैल को। जो हमें 19 अप्रैल को कराना है, इस 19 अप्रैल को कितनी सीटों के लिए करा लेना? बाईस, बारह सीटों के लिए करा देना। 26 अप्रैल के लिए कितनी सीटों के लिए करा लेना? 13 सीट के लिए करा लेना। अब यहाँ पे एक ट्विस्ट है कहानी में, वो कहानी में ट्विस्ट क्या है? वो कहानी में ट्विस्ट ये है, कहानी का ट्विस्ट क्या है? कहानी का ट्विस्ट बहुत सिंपल है कि ये जो 26 अप्रैल को इलेक्शन हुआ था, इस दिन हमारी विधानसभा में भी उपचुनाव हुआ था। विधानसभा की एक सीट कौन सी? बागी दौरा बांसवाड़ा। बागी दौरा बांसवाड़ा जो है, जो एक एसटी सीट है, इस पर भी 26 अप्रैल को क्या हुआ है? चुनाव हुआ है। सिंपल सी बात, आगे चले। चलो अब देखो सेकंड, सेकंड भी इंपॉर्टेंट है। अभी आपने कल परसों न्यूज़पेपर में देखा होगा कि जो रिन्यूएबल एनर्जी है, नवीकरणीय ऊर्जा है, उसमें भी सोलर एनर्जी, सोलर एनर्जी को लेकर जो हमने टारगेट्स हासिल दिए किए हैं, उसकी बलि किस किसको चढ़ाया गया है? पेड़ों को चढ़ाया गया है। भारी मात्रा में मरुस्थलीय इलाकों में बबूल के, खेजड़ी के जो पेड़ है उन्हें क्या किया गया है? काटा गया है। तो देखो हर चीज की आपको कीमत चुकानी पड़ती है। अगर आप सोलर एनर्जी में बहुत एक्सेलेंट हो रहे हो तो दूसरी तरफ देखो मरुस्थलीय इलाकों में पश्चिमी राजस्थान के अंदर भारी मात्रा में पेड़ों को क्या किया गया है? कट किया गया है। ये न्यूज़पेपर के अंदर पूरा बड़ा सारा कटिंग था जिसे आपको जरूर पढ़ना चाहिए। अब देखो उसी की रिलेटेड बात है कि देवी कोट जो जैसलमेर में है उसमें 180 मेगावाट का सोलर प्लांट लग रहा है। ये सोलर प्लांट कौन लगा रहा है? Adani green energy limited. तो हमने कुछ नहीं करना, हमें दिमाग में सिंपल सा याद रखना है कि 180 मेगावाट इसका एक प्लांट लगाना है सौर ऊर्जा का। अब ये प्लांट कौन लगाएगा? तो अभी सबसे ज्यादा पैसे किसके पास है? तो अभी सबसे ज्यादा पैसे है किसके पास? अडानी के पास। तो अडानी ग्रीन याद रखे, क्या याद रखे? अडानी ग्रीन एनर्जी, बस इतना याद रखे। अडानी ग्रीन एनर्जी का लगेगा, लगेगा कहाँ आपका? देवी कोट जैसलमेर। कहाँ लगेगा? देवी कोट जैसलमेर में लगेगा। क्लियर? कोई दिक्कत नहीं? आगे चलूं मैं? चलो हाँ, अब देखो आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को देखो ये क्लास आपकी है ना, और मैं आपके सामने कोई ड्रामा करके तो पढ़ाती नहीं, मैं तो जैसा ऑफलाइन पढ़ाती हूँ वैसा ही ऑनलाइन पढ़ाती हूँ। तो मैंने आज से सोच लिया है कि जितना मैं ऑफलाइन वालों को हर चीज़ अच्छे से याद करा के, अ, भेज देती हूँ ना, वैसा ही आपके साथ भी करूँगी। तो अब से याद रखना, उधर मैं जो भी चीज़ टाइप करूँ उसको आपको लगातार क्लास देखते वक्त टाइप करते जाना है, चाहे कमेंट सेक्शन में चाहे चैट बॉक्स में, और आप कर भी रहे हैं या अपनी कॉपी में लिख के जाना है। इससे दो चीज़ें होगी, आपका कंसंट्रेशन सिर्फ क्लास पे रहेगा और मेरी आवाज़ पे रहेगा, आसपास वालों पे फर्क नहीं पड़ेगा। भले ही कोई आदमी आपको कितना ही हाय हेलो बोल रहा है, आपका सिर्फ और सिर्फ फोकस कहाँ होगा, क्लास पे होगा। इतने फोकस के साथ जब आप सारी चीज़ें याद रखेंगे तो आपको एग्जाम तक सारी चीज़ें क्या रहेगी, याद रहेगी। तो यही एक नया इनोवेशन है जो अब हाल फिलहाल क्लासेस में शुरू किया जा रहा है, ताकि नेक्स्ट जो आरपीएससी की भर्ती आए तब तक आप इतने ज़्यादा कंसंट्रेट हो जाए, आपका ध्यान इतने ज़्यादा एक जगह आ जाए कि फिर आपको हर क्वेश्चन में डर ना लगे, हर चीज़ अच्छे से याद हो और आपका जो, अ, पढ़ने का तरीका है वो निरंतर क्या रहता रहे, निखरता रहे। तो देखो मैं जब तक तीसरे पॉइंट में पढ़ती हूँ तब तक आपको मुझे कुछ चीज़ें टाइप करनी हो, देखी होनी कि कौन सी लोकसभा थी जिसके लिए 19 अप्रैल को और 26 अप्रैल को क्या हुआ है, चुनाव हुआ है लोकसभा का। फिर याद बताना है कि 19 अप्रैल जो है, 19 अप्रैल को कितनी सीटों के लिए हुआ है ये बताना है। फिर बताना है 26 अप्रैल को कितनी सीटों के लिए हुआ है। देन ये बताओगे कि एसटी की कौन सी विधानसभा की सीट है जिस पर भी 26 अप्रैल को क्या हुआ है, मतदान हुआ है राजस्थान में। देन 180 मेगावाट का जो प्लांट लगा है सोलर एनर्जी का देवी कोट जैसलमेर के अंदर, वो कौन सी कंपनी लगा रही है, उस कंपनी का नाम बताना है आपको मुझे। इतना आपने मुझे पहले से ट्र-, अ, लिख के देना है ताकि हम आगे बढ़े तो आसानी रहे। अब देखो जल जीवन मिशन की रैंकिंग, जल जीवन मिशन को कई बार शॉर्ट में जे जे एम भी लिखा जाता है, ठीक है। तो जल जीवन मिशन, अब देखो जल जीवन मिशन है तो मिनिस्ट्री, अ, अ, मिनिस्ट्री जो है वो रट्टा मारने का जरूरत ही नहीं। मिनिस्ट्री कौन सी होगी, जल मंत्रालय होगा। तो देखो केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय ने तैयार की राजस्थान के 48 जिलों हेतु रैंकिंग। अब याद रखना 48 के लिए तो हुई है कि नहीं, दो के लिए ये तैयार नहीं हुई है। कौन से दो के लिए ये तैयार नहीं हुई है वो आगामी परीक्षाओं में क्वेश्चन बन सकता है। तो वो कौन सी दो आपकी, अ, ऐसी, अ, जिले हैं जिनके लिए तैयार नहीं हुई है, तो जोधपुर और जयपुर शहरी के लिए ये तैयार नहीं हुआ है। प्रथम स्थान पर कौन है, तो प्रथम स्थान पर है आपके डीडवाना और कुचामन। अब कूल रहना है कि देखो कैसे कूल रहना है कि जे जे एम मिशन है, जे जे एम मिशन की क्या जारी की जा रही है, रैंकिंग।
ठीक, कौन सा मिनिस्ट्री कर रहा है? तो जल मंत्रालय। कौन सा मंत्रालय करेगा? जल मंत्रालय करेगा। कर दिया जल मंत्रालय ने। अब क्या करना है कि जेजेएम रैंकिंग जो जल मंत्रालय जारी कर रहा है इसमें 48 जिले तो शामिल है, लेकिन दो शामिल नहीं है। ये दो कौन से हैं? एक है आपका जोधपुर और एक है आपका जयपुर शहरी, ये याद रखना है। दूसरा कौन सा है? जयपुर शहरी है। फर्स्ट कौन आया है आपका? तो डीडवाना कुचामन क्या है आपका? फर्स्ट आया है। तो क्लियर, आगे चलें अपन, चलो हाँ, आगे जाने से पहले पूरा पिछला रिवाइज करते हैं। 18वीं लोकसभा से रिलेटेड जो भी बातें आपने याद की वो अभी बताओगे। बागी दौरा सीट से आपको क्या याद आता है? बागी दौरा जो सीट है उससे आपने क्या याद आता है? फिर 26 अप्रैल से आपको क्या याद आता है ये भी बताना होगा। अडानी ग्रीन से आपको क्या-क्या चीजें याद आ रही है फिलहाल, अडानी ग्रीन एनर्जी से, ये भी आपने मुझे बताना है अभी। फिर हमें एक चीज रिवाइज करनी है कि जो जेजेएम मिशन है, कौन सा मिशन है आपका? जेजेएम मिशन, जो कि कौन से मंत्रालय का है? जल शक्ति मंत्रालय का है। इस जेजेएम मिशन की जो रैंकिंग है उसमें कौन से दो जिले जो हैं वो शामिल नहीं हुए हैं? तो दो जिले जो शामिल नहीं हुए वो है आपका जोधपुर और कौन है आपका जयपुर शहरी। भाई इन दोनों ने कह दिया कि हमारी तैयारी नहीं है यार पेपर में परफॉर्मेंस करने की, हम कैसे शामिल हो जाए। 48 को शामिल कर लो। अब उन 48 में से फर्स्ट कौन आया है? तो जो भी डीडवाना कुचामन से ये क्लास देख रहा है वो हम सब कर दे। तो फर्स्ट कौन आया है? तो फर्स्ट आया है आपका डीडवाना और कुचामन। ठीक, यहाँ तक अभी हम पिछला पढ़ के आए थे, अब हम चलेंगे आगे की तरफ। ये इंपॉर्टेंट है, पूछा नहीं गया है अभी तक एग्जाम में, जितने भी एग्जाम हुए उसमें मार्च में से ये चीज उठी नहीं है, हो सकता है अपकमिंग एग्जाम में उठ जाए। तो देखो, सुंदर कांति जोशी पुरस्कार, अब ये कौन प्रदान करता है इस साल? याद रखना राधा निवास क्रिकेट क्लब। तो याद रखना सुंदर राधा, क्या याद बना, क्या बना लो, सुंदर और राधा, मतलब जो सुंदर वाला प्राइज है वो कौन सा क्रिकेट क्लब देगा आपको? सुंदर वाला जो प्राइज है, सुंदर कांति वाला प्राइज है, वो प्राइज कौन सा क्रिकेट क्लब देगा आपको? राधा निवास। ठीक, अब ये किसको दिया जाता है? महिला को। राधा कौन है आपके? फीमेल ही तो है, तो इसके पीछे लिख देना एफ। तो दिमाग में क्लियर पिक्चर बन जाएगी कि जो सुंदर कांति, अ, सुंदर कांति जोशी प्राइज है वो महिला क्रिकेटर्स को दिया जाता है और कौन सा क्लब है? राधा निवास क्रिकेट क्लब है। बहुत चांसेस है आज तक कभी नहीं पूछा गया, किसी भी एग्जाम में नहीं पूछा गया। हाँ, ये पूछते थे कि सुंदर क-, अ, जो कांति जोशी प्राइज है वो कौन देता है, पर ये कभी नहीं पूछा कि कौन सा क्रिकेट क्लब देता है। इस साल बहुत चांसेस है, अभी तक आया नहीं है, आने की श्योरिटी मैक्सिमम है। ठीक, अब देखो, अब सीनियर वर्ग में किसे दिया गया है? तो ज्योति चौधरी को दिया गया है सीनियर वर्ग में। ये क्या है आपके? विकेट कीपर बल्लेबाज है। सब जूनियर वर्ग में किसे दिया गया है?
वृंदा शर्मा को दिया गया है। जूनियर वर्ग में ये किसी को नहीं दिया गया है और ये चीज क्या हो गई, इंपॉर्टेंट, मतलब जूनियर वर्ग में ना कोई मिला ही नहीं। फिर देखो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसे दिया गया है, तो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है आपके सीता भार्गव को। क्लियर अच्छे से? चलो आगे चलते हैं। अब आगे चलने से पहले एक बार फिर से याद करते हैं हमें क्या पढ़ा था पीछे। अभी सुंदर कांति पढ़ा था। सुंदर कांति किसके द्वारा दिया जाएगा? राधा निवास क्रिकेट क्लब के द्वारा। अब राधा निवास क्रिकेट, क्रिकेट क्लब से आपको याद रखना है, चूंकि राधा नाम है तो ये किससे संबंधित है? महि-, महिला क्रिकेट से संबंधित है। आपको महिला क्रिकेटर्स को प्राइज देने हैं। अब उसमें आपको याद रखना है सीनियर वर्ग। अब ये जो आपका सीनियर वर्ग है ना, सीनियर क्लास, इसमें एक नाम याद रखना है आपको ज्योति चौधरी का। ठीक है, आप ज्योति भी याद रखो तो वेल एंड गुड, पर ज्योति चौधरी। फिर आपने याद रखना है सब जूनियर वर्ग। कौन सा वर्ग? सब जूनियर वर्ग। अब जो आपका सब जूनियर वर्ग है ना, सब जूनियर वर्ग में आपको पता है ये प्राइज किसे मिला है, तो वृंदा शर्मा को मिला है। किसको मिला है? वृंदा शर्मा को। फिर याद रखना है कि जूनियर की जो कैटेगरी है, जूनियर वर्ग का जो कैटेगरी है उसमें किसी को नहीं मिला है। और life time achievement award, life time जो अचीवमेंट अवार्ड है वो आपका किसको प्राप्त हुआ है? सीता भार्गव को प्राप्त हुआ है। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। और इस साल याद रखना कि आपको राधा निवास जो है वो पूछा जा सकता है। अब चलते हैं अपन फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की ओर। अब फिफ्थ नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि सतत विकास लक्ष्यों में तेजी लाने हेतु राष्ट्रीय सम्मेलन। ठीक, तो अब सतत विकास एसडीजी जो गोल्स है ना, मतलब हम क्या करते हैं, वादे बहुत करते हैं। तो पूरे विश्व ने एक वादा किया, सॉरी, पूरे विश्व ने क्या वादा किया कि भाई देखो क्लाइमेट हमने बहुत खराब कर दिया है, अब हमें क्लाइमेट को क्या करना है, सही करना है। तो क्लाइमेट को सही करने के लिए हमारे कुछ गोल्स हैं, हमारे कुछ उद्देश्य हैं। जैसे आपका उद्देश्य है ना कि आपको टीचर बनना है, इधर भी थर्ड ग्रेड, इधर भी सेकंड ग्रेड और भी फर्स्ट ग्रेड के, चाहे हमें थर्ड ग्रेड लगना है, सेकंड ग्रेड लगना है या फर्स्ट ग्रेड लगना है, हमें टीचर बनना है, ये हमारा गोल है। वैसे ही विश्व में एक गोल ले रखा है, वो पता नहीं इतने कितने सीरियस है पर ले रखा है, वो है कि भाई क्लाइमेट को सही करने के लिए हमें कुछ पॉइंट्स को फॉलो करना होगा, जिसे हम कहते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। उन्हीं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स पर क्या लिया गया है, सम्मेलन लिया गया है। नेशनल सम्मेलन है जो 4 से 5 मार्च 2024 को आयोजित हुआ है जयपुर के अंदर। अब देखो नीति आयोग, राजस्थान सरकार और यूएनडीपी और यूएन की भागीदारी से कितने लोग हैं, एक तो आपका नीति आयोग है, प्लस आपका कौन है, राजस्थान गवर्नमेंट है, प्लस इंटरनेशनल लेवल पर यूएनडीपी और यूएन है। इतने लोग एक साथ आए हैं किसके लिए, एसडीजी के लिए। अब सतत विकास लक्ष्यों के स्थानीयकरण को, सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है कि भाई लोकल लेवल तक एसडीजी गोल्स ढंग से चल रहे हैं या नहीं चल रहे हैं, यही जांच करने के लिए ये सम्मेलन हुआ है। कब हुआ है? 4 से 5 मार्च 24 को हुआ है। यहाँ तेरह नॉलेज पोर्टल शुरू किए गए हैं, मतलब टोटल टोटल तेरह करके क्या बनाए गए हैं, नॉलेज पोर्टल। अब नॉलेज पोर्टल क्या होता है, तो डरना नहीं, आपको अगर एसडीजी गोल से संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए, नॉलेज मींस जानकारी, तो तेरह जानकारी वाले पोर्टल शुरू किए गए हैं। अब ये जो तेरह जानकारी वाले पोर्टल है ना, ये क्या करेंगे कि आपको जिस भी एसडीजी गोल्स के बारे में जानना है तो आप वहां जाइए, टाइप कीजिए, आपको सारी इंफॉर्मेशन क्या हो जाएगी, मिल जाएगी। अब देखो कौन कौन से हैं, यहाँ तेरह नहीं, यहाँ तीन, सॉरी ये तेरह नहीं है, यहाँ तीन नॉलेज पोर्टल शुरू किए गए हैं। पहला कौन सा है, एसडीजी नॉलेज हब, दूसरा कौन सा है, खाद्य सुरक्षा और पोषण वाला, और चौथा कौन सा है, एसडीजी डैशबोर्ड। तो हमने क्या याद रखना है, हमने बहुत सिंपल याद रखना है कि एसडीजी को लेकर क्या हुआ है, पार्टी हुई है। ये पार्टी कहाँ हो रही है भाई, तो चार से पांच मार्च जयपुर में हो रही है। चार से पांच मार्च कहाँ हो रही है, जयपुर में। अब ये पार्टी का ऑर्गेनाइजर कौन-कौन है, तो नीति आयोग है, फिर कौन है आपके, राजस्थान गवर्नमेंट है, then कौन है आपके, then है आपके यूएनडीपी, फिर कौन है आपके, यूएन है। अब ये क्यों आए भाई, ये पार्टी क्यों हुई, बहुत सिंपल सी बात है। जैसे अभी गरबा होता है ना, गरबा क्यों हो रहा था, गरबा इसलिए हो रहा था क्योंकि माता रानी अभी नवरात्रा बना रहे हैं और माता रानी को खुश करने के लिए हमने क्या करना है, गरबे करना है। तो वैसे ही एसडीजी की पार्टी क्यों हो रही है, तो एसडीजी ने कहा कि भाई जाके देखूं तो सही लोकल लेवल पे काम हुआ या नहीं हुआ। तो स्थानीयकरण बहुत याद रखना, यहीं से क्वेश्चन आने का संभावना है। स्थानीयकरण को जांचने के लिए, किसको जांचने के लिए, स्थानीयकरण को जांचने के लिए। अब स्थानीयकरण को जांचने के लिए कैसे, तो देखो ये ये वर्ल्ड की संस्था है यूएन, इसने बोल दिया कि भाई एसडीजी होना चाहिए। अब ये रिस रिस के नीचे जाएगा देश तक, देश से जाएगा राज्य तक, राज्य से जाएगा जिलों तक। तो ये जो जिलों तक पहुंचना है, जिलों से जाएगा गांव तक, यही कौन सा लेवल है, स्थानीयकरण का लेवल है। तो इस इसीलिए इस प्रोग्राम को चलाया गया था। तीन जो है पोर्टल शुरू किए गए हैं जानकारी के। ये जानकारी के पोर्टल कौन-कौन से हैं, एसडीजी नॉलेज हब। भाई अब गांव के आदमी को क्या पता है एसडीजी क्या होता है, आप जाके बोलिए गांव के किसान को कि भाई भाई जी आपको पता है एसडीजी गोल क्या होता है, तो वो भाई जी बताएंगे आपको, नहीं बता पाएंगे। तो उन्हीं भाई जी के लिए, हमारे किसान के लिए, हमारे गांव में रहने वाले लोगों के लिए एसडीजी नॉलेज हब। अब दूसरा कौन सा, तो देखो जीरो एसडीजी जो टू है वो जीरो हंगर, कि कोई भी भली भूख से नहीं मरे, जीरो हंगर पर है कि हमें भारत में भूखमरी को क्या करना है, जीरो करना है। तो खाद्य सुरक्षा और पोषण, और जो तीसरा पोर्टल है वो एसडीजी टू डैशबोर्ड। ठीक, आगे चलते हैं।
हाँ, अब सिक्स्थ नंबर को देखो। अब सिक्स्थ नंबर पे जाने से पहले मुझे ये बताओ, 18वीं जो लोकसभा है उसके लिए राजस्थान में कितने चरणों में इलेक्शन हुआ, पहली बात। फिर मुझे बताओ 12 सीट के लिए इलेक्शन किस दिन हुआ, 13 सीट के लिए किस दिन हुआ, और बागीदौरा की जो सीट थी, बागीदौरा की जो सीट थी, कौन सी सीट, बागीदौरा की सीट, उस बागीदौरा की जो सीट थी एसटी की विधानसभा की, उसके लिए भी इलेक्शन किस दिन हुआ, क्लियर। Then मुझे बताओ देवी कोट के, के बारे में कि देवी कोट से आपको क्या-क्या चीज याद रखनी है। Then मुझे आप बताओ ज्योति चौधरी के बारे में कि भाई ज्योति चौधरी कौन है, क्या है, सीता भार्गव के बारे में। Then मुझे आप बताओगे, अ, वृंदा शर्मा के बारे में। इन तीन, अ, विभूतियों के बारे में भी आपने मुझे बताना है। अब पढ़ते हैं अपन अगली चीज, राजस्थान के चार कलाकारों को, राजस्थान के चार कलाकारों को संदी-, संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार वर्ष 2022 हेतु। तो अब गौर से देखना कि कौन सा 2022 के लिए है, कौन सा 2023 के लिए है। तो वर्ष 2022 के लिए देखो सरोद, आपने सरोद देखी है, एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है सरोद, तो वो सरोद बजाने के लिए किसको दिया गया है, बसंत काबरा को। थिएटर में हम पहले ही पढ़ लिए थे, थिएटर के अंदर कौन है, दौलत राम वैद, पहले पढ़ लिए हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, बकम, भपंग, ठीक है, भपंग। तो भपंग जो है ना म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। आप जब राजस्थान का आर्ट एंड कल्चर पढ़ते हैं ना, तब म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट आपके सिलेबस में लगता है, तो उसमें एक है भपंग। आपने बहुत बार क्वेश्चन सुना होगा कि मशहूर भपंग वादक कौन रहे हैं, तो आप कई बार पढ़ते हो जहूर खां मेवाती का नाम पढ़ते हो, और बहुत बार क्वेश्चन आया है ये, बहुत बार फ्रीक्वेंटली पूछा गया है। तो फिर से इस बार आपको पूछ सकता है मशहूर भपंग वादक के बारे में। हो सकता है कि इस बार नाम क्या नहीं हो, जहूर खां मेवाती नहीं हो, इस बार आपको कौन सा नाम देखने को मिल सकता है, गफरुद्दीन मेवाती, गफरुद्दीन मेवाती को, अ, के बारे में पूछ सकते हैं। तो क्लियर, कोई दिक्कत नहीं, आगे चलूं मैं। तो पहली चीज जो आपने याद रखनी है वो यही याद रखनी है कि भाई राजस्थान के चार कलाकारों को अकादमी पुरस्कार मिला है। हम देख रहे हैं कौन सा वर्ष, 2022 का देख रहे हैं पहले। अब आ जाते हैं 2023 के, भाई 2023 हेतु क्या क्या है, तो मोइनुद्दीन खान है, इनको सारंगी वादन। अब देखो अगेन आपने राजस्थान के आर्ट एंड कल्चर में म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट में सारंगी वादन पढ़े होंगे कि भाई सारंगी कौन बजाता है ना, सारंगी मोस्ट, मोस्ट मेलोडियस जो है, सबसे मधुर संगीत निकालता है स-, अ, सारंगी। तो उसी सारंगी के अंदर आपको किसका नाम याद रखना है, मोइनुद्दीन खान का। किसका नाम याद रखना है, मोइनुद्दीन खान का। फिर देखो उस्ताद बिस्मिल्लाह खां युवा अवार्ड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां युवा अवार्ड थिएटर राइटिंग के लिए किसको मिला है? प्रियदर्शनी मिश्रा जयपुर को। लोक संगीत का तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना, लोक संगीत का मिला है यूसुफ मेवाती अलवर। अब क्या करेंगे, अब एक बार रिवाइज करेंगे सभी नामों को। कैसे रिवाइज करेंगे कि आपको सोचना है तनिक बैठ के कि सरोद वादन के लिए कौन है, तो सरोद वादन में याद रखना बसंत। तो देखो ऐसे पेयर बनाओ, 2022 लिखो, 2022 लिखने के बाद लिख दो सरोद, और उस सरोद के सामने क्या लिख दो, बसंत। क्लियर? फिर क्या करना है आपको, थिएटर आपको पहले से याद है पर फिर भी थिएटर के सामने लिख दो दौलत, है ना। थिएटर में पिक्चर चलती है, अभी देखी आलिया भट्ट की नई पिक्चर आई है जिगरा, उसको लेकर कितना ज्यादा कंट्रोवर्सी हो गया है ना। तो ऐसे याद रखो कि थिएटर में पिक्चर चलती है, पैसा मिलता है, दौलत, तो थिएटर और दौलत। फिर देखो भपंग, भपंग में किसका याद, नाम याद रखो आप, गफरुद्दीन का नाम याद रखो। किसका? गफरुद्दीन का। तो पहले तीन पेयर ये बन गए। फिर याद रखो कि 2023 के लिए जो सारंगी वाला खेल है ना, सारंगी बजाने वाला, तो सारंगी के अंदर आपको एक ही नाम याद रखना है, वो है मोइनुद्दीन। कौन है? मोइनुद्दीन। फिर याद रखना है बिस्मिल्लाह खां वाला अवार्ड, तो बिस्मिल्लाह खां वाले अवार्ड में लोक संगीत में याद रखना, लोक संगीत के अंदर कौन है आपके, यूसुफ मेवाती हैं अलवर के। क्लियर? चलो आगे चलूं। हाँ, आगे चलने से पहले एक बार पीछे चलते हैं। राधा निवास क्रिकेट क्लब के बारे में बताना है आप लोगों को मुझे। राधा निवास क्रिकेट क्लब, पहला क्वेश्चन मेरा आपसे ये है, यूसुफ जो मेवाती हैं, यूसुफ मेवाती, उन्हें वर्ष 2023 के लिए जो बिस्मिल्लाह अवार्ड मिला है, बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह अवार्ड, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां अवार्ड, बिस्मिल्लाह खां अवार्ड जो मिला है वो कौन सी कैटेगरी से मिला है ये भी बताना है। फिर बताना है 2022 के लिए जो एकेडमी अवार्ड्स है संगीत नाटक, उसके अंदर सरोद वादन के लिए किसको मिला। फिर then मुझे ये भी बताओ कि भपंग के लिए किसको मिला। फिर मुझे ये भी बताओ कि 2023 के लिए सारंगी के लिए किसको मिला है। ये सारे नाम अभी आपने मुझे बताने हैं, ठीक है। अब अपन चलते हैं सेवेंथ नंबर पॉइंट पर। सेवेंथ नंबर पॉइंट क्या कहता है, एहिंगा आईआईटी जोधपुर द्वारा विकसित ड्रोन है। याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि देखो आप वो कहते हैं ना हमारा राजस्थान भी किसी से कम ना है, है ना, हमारा राजस्थान भी जो है वो किसी से कम नहीं है ड्रोन ड्रान बनाने में। अगर अमेरिका में बन सकता है, कनाडा में बन सकता है, तो हम भी ड्रोन ड्रान बना सकते हैं। अभी ड्रोन क्या है, सबने देखा है ना, ड्रोन को उड़ती हुई मक्खी है, है ना। मैं सिंपल ड्रोन को क्या बोलती हूँ, उड़ती हुई नकली मक्खी, उड़ती हुई नकली जो मक्खी है आपके, वो क्या कहलाती है, ड्रोन कहलाती है। देखो लिख दिया ड्रोन, उड़ती हुई जो नकली मक्खी है वो क्या कहलाती है, ड्रोन। बेसिकली ऐसा दिखता है, ऐसा दिखता है ड्रोन। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि जैसे कीट पतंगे उड़ते हैं ना, वो तो नेचुरल है, ठाकुर जी की कृपा है, जगदम्बा की कृपा है, तो उड़ रहे हैं। लेकिन मनुष्य का दिमाग इतना शातिर तेज दिमाग है कि उसने बिल्कुल उसको कॉपी करके क्या बना दिया, ड्रोन। तो हमारे राजस्थानी भी पीछे नहीं रहे हैं, अपने राजस्थानी भी पीछे नहीं रहे हैं। आईआईटी जोधपुर ने भी क्या बना लिया है, अपना ड्रोन बना दिया है, बस उसका नाम बड़ा खतरनाक रखा है, वो है एहिंगा। ठीक, ये रहा। अब देखो eighth number, eighth number important again, सूजस में भी दे रखा है, राज्य जल संसाधन प्रणाली डैशबोर्ड लॉन्च। राज्य जल संसाधन प्रणाली डैशबोर्ड लॉन्च हुआ है, किस दिन लॉन्च हुआ है ये याद रखना है, अभी तक क्वेश्चन नहीं पूछा है, पूछा जा सकता है, 1 मार्च 2024 को। अब देखो डैशबोर्ड क्या होता है और जल संसाधन प्रणाली क्या होता है, इस पर थोड़ी बात करते हैं। अब सबसे पहले गौर से सुनो, डैशबोर्ड। डैशबोर्ड जो होता है वो आपका कंप्यूटर में देखने को मिलेगा आपको। इंटरनेट पर जिस भी संस्था हो, चाहे कोई सी भी संस्था हो, उसकी सारी गतिविधियां एक साथ चिपका दी जाती हैं, जिसे बोलते हैं डैशबोर्ड। जैसे कि आप आरपीएससी की वेबसाइट पर जाते हो तो आरपीएससी के डैशबोर्ड पर आगामी कौन सी भर्तियां हैं, कौन सी भर्तियों का रिजल्ट आया है, कौन सी भर्तियों की आंसर की जारी की गई है, इसकी लाइनें अपने आप चलती रहती है, मतलब वो आरपीएससी का डैशबोर्ड है। पहले डैशबोर्ड जो होते थे वो ऑफिस में तैयार किए जाते थे मैनुअली, है ना। वहां पे आप ऑफिस में जाओगे तो एक पिन बोर्ड होता था, उस पिन बोर्ड पे सारी सूचनाएं टिपका दी जाती थी। चूंकि टेक्नोलॉजी का जमाना है तो वही सारी सूचनाएं आपको एक वेबसाइट के डैशबोर्ड पर दे दी जाती है। अब डैशबोर्ड से पहले लिखा हुआ है जल संसाधन प्रणाली, तो जल संसाधन यानी कि आपके जितने भी स्टेट के अंदर तालाब है, बांध है, झीलें हैं, उनके अंदर वाटर का लेवल कितना है, इससे संबंधित डैशबोर्ड। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो राजस्थान में बहुत ज्यादा नहरी सिंचाई होती है, नहरें हैं, बांध है, तो बांध के पानी का स्तर कितना है, कम है, ज्यादा है, हमें कितना आउटसोर्स करने की जरूरत है। अगर इसकी सूचना आपको पल पल एक डैशबोर्ड पर, एक डैशबोर्ड पर मिलती रहेगी तो ये कितना आसान हो जाएगा। तो सरकार ने जादू की छड़ी चलाई और 1 मार्च 2024 को राजस्थान की जल संसाधन प्रणाली के लिए डैशबोर्ड बना दिया। ये डैशबोर्ड बनाने वाला पूरे भारत में राजस्थान पहला राज्य है। देखो तमिलनाडु, तेलंगाना को अपन चिढ़ा सकते हैं, चिढ़का सकते हैं कि देखो हमने बना लिया डैशबोर्ड, तुम लोगों के पास डैशबोर्ड नहीं है। ठीक, तो हम कोई किसी प्रकार से कम नहीं है किसी से, हम पिछड़े नहीं हैं। ठीक, अब देखो देश पहला राज्य है राजस्थान जिसके पास ऐसा पोर्टल है। यह पोर्टल जल संसाधन व भूजल विभाग द्वारा, बहुत इंपॉर्टेंट बात पूछ सकते हैं कि ये डैशबोर्ड किसने बनाया, जल संसाधन और भूजल विभाग द्वारा राष्ट्रीय जल विज्ञान परियोजना के तहत। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जल विज्ञान परियोजना के तहत विकसित किया गया है। राजस्थान के नहरों और बांधों की ये क्या देगा आपको, रियल टाइम जानकारी देगा। तो क्लियर समझ आया? आगे चलूं? हाँ, आगे चलने से पहले पिछला सारा रिवाइज करेंगे। अब हमें पता है कि जल संसाधन प्रणाली, अब जल संसाधन प्रणाली के बारे में आपको एक एक खबर चाहिए, एक एक खबर है ना, खबर सबसे तेज।
एक एक खबर चाहिए तो आप क्या बना रहे हो? डैशबोर्ड बना रहे हो। अब ऐसा डैशबोर्ड बनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया? हमारा प्यारा राजस्थान। अब हमने ये डैशबोर्ड क्यों बनाया, कौन सी मंत्रालय ने बनाया, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखो दो मंत्रालय लगे हैं, कौन-कौन से दो मंत्रालय लगे हैं? जल संसाधन और भू विभाग। कौन-कौन सा है? जल संसाधन और भू विभाग। जल संसाधन और भू विभाग ये लगा है। अब हमें ये क्यों बनाया? क्योंकि भाई हमने कमिटमेंट किया था, सलमान खान के पिक्चर का डायलॉग याद रखो, जो एक बार मैंने कमिटमेंट कर दिया तो कर दिया। तो ऐसी एक स्कीम थी जिसने कमिटमेंट किया था कि मैं चप्पा चप्पा खबर दूंगी जल संसाधन की, और वो कौन सी थी? राष्ट्रीय जल विज्ञान परियोजना। कौन सी? राष्ट्रीय जल विज्ञान परियोजना, इसी के तहत हुआ है, ठीक है। अब हमें क्या पता चलता रहता है कि भाई मेरी नहर में कितना पानी है और मेरे बांध में कितना पानी है, उसका हमें क्या पता चलता है? रियल टाइम, मतलब जितना पानी एट the time है, मतलब 12 बजे, 12 बजे जितना वाटर लेवल है नहर का और बांध का, ठीक वही 12 बजे का पानी का लेवल जो है वो आपको पता चलता है। यही होता है रियल टाइम। तो दिमाग में अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर, कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ जाऊं। चलो अब चलते हैं 9 नंबर पर। 9 नंबर पर जाने से पहले वृंदा शर्मा को टाइप करें आप लोग, और ये चीज़ हमें छोड़नी नहीं है। देखो मैं हमेशा कहती हूँ हम सिकंदर नहीं समुद्रगुप्त बनेंगे, तभी हम एग्जाम के क्या बनेंगे, महाराजा बनेंगे, है ना, नेपोलियन बनेंगे, भारत के नेपोलियन बनेंगे। समुद्रगुप्त जो थे उनकी एक बहुत अच्छी आदत थी कि वो जितना आगे बढ़ते थे उतना पीछे भी ध्यान रखते थे। तो अपनी क्लास देखते वक्त, चूंकि आपकी ही क्लास है, मैं इतनी मेहनत सिर्फ आप लोगों के लिए कर रही हूँ क्योंकि आपने मुझे बहुत मान सम्मान दिया है, तो अपने चाहने वालों तक, अपने साथ पढ़ने वालों तक इस क्लास को पहुंचाने की, और वो लोग जो चाहते हैं कि क्वालिटी एजुकेशन मिले, जैसी चीज़ सरल शब्दों में समझी जाती है वही देर तक याद रखी जाती है, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ जो पढ़ाई कर रहे हैं उनके साथ शेयर करें, ठीक। इससे क्या होगा, इससे एक अच्छा माहौल बनेगा, एक अच्छा कंपटीशन का प्लेटफॉर्म तैयार होगा, जिससे आपको और मुझे बराबर क्या होगा, फ़ायदा होगा, ठीक है। तो देखो वृंदा शर्मा के बारे में टाइप करना है, फिर किसके बारे में टाइप करना है, फिर आपको टाइप करना है यूसुफ मेवाती के बारे में, ठीक। उसके बाद आप क्या टाइप करेंगे, देवी कोट जैसलमेर, देवी कोट जैसलमेर, इसके बारे में आपने क्या याद आता है वो टाइप करोगे आप। फिर 4 से 5 March 2024, इस दिन क्या हुआ था ये भी टाइप करोगे। अब आते हैं अपन अगली चीज पर, नेशनल ई विधान एप्लीकेशन। अब ये ई विधान, देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है, ई विधान। अब ये ई विधान, विधान किससे बना है भाई? विधानसभा से। किससे बना है? विधानसभा से। अब इस विधानसभा के आगे ई लगा दिया, लो जी हमारा काम आसान कर दिया। देखो ऐसे जितनी चीजें कॉमन सेंस से पढ़ी जाएगी ना, चुटकी बजा के क्या हो जाएगी, वो याद हो जाएगी, लोड लेके नहीं करना है। और बहुत कम स-, अ, लोगों में ये बुद्धि होती है कि वो आपको सिर्फ शब्द से समझा दे कि इसका उद्देश्य क्या है। और जो भी स्कीम बनाता है ना ऑफिसर, वो हमेशा नाम पर इतना काम करता है कि बस इसके नाम से ही क्या हो जाए पता चल जाए। और यही चीज आपको दूसरों से क्या लगाएगी, ब-, बेहतर बनाएगी, अलग खड़ा रखेगी, क्योंकि बहुत सारा डाटा दिमाग में डालना है और बहुत सारा डाटा एकदम सही समय पे बाहर भी आना चाहिए। तो बहुत ज़्यादा रिवीजन या बहुत ज़्यादा रट्टा मारने से अंदर रायता बन जाएगा, तो कुछ चीज़ें हमें कॉमन सेंस से जिंदा करनी होगी। तो देखो ई विधान, विधानसभा को कहाँ डाल देना है, ई यानी कि इंटरनेट पर। तो देखो हो गया काम आसान। उद्देश्य देखो, पूर्ण कंप्यूटराइजेशन के लिए संसदीय कार्य मंत्रालय भारत सरकार राजस्थान तथा राजस्थान विधानसभा सचिवालय के बीच त्रिपक्षीय समझौता हुआ है। कुछ नहीं है, बोले अब इंटरनेट का टाइम है, पूरा का पूरा IT का युग है, हम एआई पर जा रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे जा रहे हैं। तो अब भारत सरकार चाहती है, और कौन सा मंत्रालय, संसदीय कार्य मंत्रालय, वो चाहता है कि सारी की सारी विधानसभाएं हैं वो ई विधान में कन्वर्ट हो जाए। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में क्वेश्चन 100% आएगा ही। तो ई संसदीय कार्य मंत्रालय ने कहा राजस्थान सरकार से कि यार हाथ मिलाओ, तो राजस्थान सरकार ने कहा ठहरो जरा, विधानसभा सेक्रेटरीट चलते हैं, वहीं पे सारा काम होगा। तो राजस्थान सरकार, विधानसभा का सचिवालय, राजस्थान की और संसदीय कार्य मंत्रालय, इन तीनों ने कहा कर दो पूर्ण कंप्यूटराइजेशन, सारी चीज किस पर डाल दो, ऑनलाइन, और नाम निकाल दो ई विधान, सिंपल। क्लियर? आगे चलें, चलो अब देखो हम सिर्फ क्या याद रखेंगे, ई विधान। अब ई विधान में क्या कर देंगे, एक मंत्रालय लाएंगे, उस मंत्रालय का नाम क्या होगा, संसदीय कार्य मंत्रालय। ले आए। अब इस संसदीय कार्य मंत्रालय के साथ हमें दो लोगों को लाना है, एक लाना है हमें राजस्थान की गवर्नमेंट को, प्लस लाना है राजस्थान विधानसभा के सच-, सचिवालय को, है ना। विधानसभा का एक सचिवालय होगा, विधानसभा का एक सचिवालय होगा, पॉलिटी में पढ़ा है ना आपने, आर्टिकल कौन सा है यारो बता दो ताकि मुझे आज जीवन दान मिल जाए कि पॉलिटी भी याद है आप लोगों को। अगर किसी को याद आ रहा है ना तो प्लीज टाइप, बड़ा बड़ा आभार होगा आपका। राजस्थान विधानसभा का सचिवालय, ठीक है, संसदीय सचिवालय भी याद आ रहा है तो वो भी टाइप करें। तो सचिवालय, इन लोगों ने मिलकर तय किया, क्या तय किया, पूर्ण कंप्यूटराइजेशन करना है। क्या करना है, पूर्ण कंप्यूटराइजेशन करना है। पूर्ण कंप्यूटराइजेशन किसका करना है, विधानसभा का करना है। किसका करना है, विधानसभा का करना है। सिंपल।
क्लियर? देखो अब चलते हैं आगे। ये आ गया क्वेश्चन, मैं भी आपको पेपर में दिखाऊंगी भी, शायद आज मैं इसकी फोटो अटैच करना भूल गई हूँ, लेकिन मुझे अच्छे से याद है असिस्टेंट मैकेनिकल इंजीनियर का जो पेपर हुआ था उसके अंदर आ गया ये क्वेश्चन, रीति। अब देखो रीति, रीति क्या थी? देखो पिछले जो मुख्यमंत्री थे ना हमारे अशोक गहलोत जी, उन्होंने बनाया था मुख्यमंत्री आर्थिक सलाहकार परिषद। तो उसी मुख्यमंत्री आर्थिक सलाहकार परिषद पर बुलडोजर चलाते हुए क्या बनाया गया है? रीति बनाया गया है। अब ये रीति क्या है? Rajasthan institute for transformation and innovation. ये जून 2024 में पेपर में क्वेश्चन आ गया है, असिस्टेंट मैकेनिकल इंजीनियरिंग का हुआ है। आज मैं अटैच करना भूल गई हूँ, अगले करंट में अटैच कर दूंगी। आज बहुत सारे अटैच करके लाई हूँ, पिछली बार गड़बड़ हो गई थी, टाइपिस्ट से उन्होंने डालना भूल दिया था, तो आज तो भूल माफ कर दी मैंने। तो देखो रीति का फुल फॉर्म है, फिर से देखो, R for Rajasthan institute for transformation and innovation. तो ये आर आई टी आई है ना, तो ये R for Rajasthan, not for Richa ma'am, ठीक है, आर फॉर राजस्थान है। आई से क्या है? इंस्टीट्यूट है। टी से क्या है? ट्रांसफॉर्मेशन है। आई से क्या है? इनोवेशन है। तो पहला आई इंस्टीट्यूट का, दूसरा आई ट्रांसफॉर्मेशन का, तीसरा आई जो है वो इनोवेशन का। उद्देश्य क्या है? कुछ नहीं, देखो जितने भी क्षेत्र हैं, विभिन्न क्षेत्र है ना, उसमें राज्य के विकास के लिए क्या तैयार करनी है? नीति तैयार करनी है। तो बहुत सिंपल है, नीति को तैयार करने के लिए भजन लाल जी जो हमारे नए सीएम हैं वो नई रीति लाए हैं। रीति का full form Rajasthan institute for transformation and innovation है, ठीक। अब इस संस्था ने सीएम राजस्थान आर्थिक सलाहकार परिषद का क्या ले लिया है? स्थान ले लिया है। फिर अध्यक्ष कौन होगा इसका? मुख्यमंत्री ऑफ राजस्थान। मुख्य कार्यकारी अधिकारी, ये क्वेश्चन अब आगामी परीक्षाओं में आ सकता है, आप लोगों ने ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगामी परीक्षाओं में आ सकता है। मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बनेगा? प्रशासनिक सचिव आयोजना विभाग के। जो भी आयोजना विभाग का प्रशासनिक सचिव होगा उसे हम क्या बना देंगे? इसका मुख्य कार्यकारी अधिकारी बना देंगे, सीईओ बना दोगे, ठीक है। तो अब मुझे एक सेकंड दीजिए, मैं पानी पी के वापस आपके पास आती हूँ। हाँ तो चलो आ गई मैं वापस पानी पीने के। एक छोटा सा पानी पीने का ब्रेक लेना पड़ता है, सांस चढ़ जाती है कई बार। आगे चले, चलो हाँ, अब आगे चलने से पहले देखते हैं कि हमारे नए सीएम ने, हमारे नए सीएम ने क्या बनाई? रीति बनाई। क्या बनाई? रीति। अब आई से क्या होगा? इंस्टीट्यूट होगा। देखो हिंदी में लिख देती हूँ, ठीक। टी से क्या होगा? ट्रांसफॉर्मेशन। क्या होगा? ट्रांसफॉर्मेशन। आई से क्या होगा? इनोवेशन, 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 ठीक। अब ये रीति नए कपड़े पहने हैं, बस पुराना नाम क्या है इसका, पुरान या पुराना कौन सा चलता था, इसकी जगह पे चलता था मुख्यमंत्री आर्थिक सलाहकार परिषद। तो आपने पुराना घर तोड़ दिया। मुख्यमंत्री आर्थिक सलाहकार जो परिषद थी, आर्थिक सलाहकार परिषद, उसको क्या किया गया है, उसको खत्म करके, उसको खत्म करके हमने क्या बना दी है, रीति बना दी है। ठीक है, ये रीति क्या काम करेगी, हर क्षेत्र में क्या करेगी, हर क्षेत्र में राज्य का क्या कर देगी ये विकास, और विकास के लिए क्या बनानी पड़ेगी, इसे नीति बनानी पड़ेगी। अब इसका आप चेयरमैन किसको बनाओगे, इसका अध्यक्ष किसको बनाओगे, तो इसका चेयरमैन आप बना देना किसको, मुख्यमंत्री ऑफ राजस्थान को। राजस्थान के जो सीएम होंगे उन्हीं को इसका चेयरमैन बना देना। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो अगला क्वेश्चन बनता है, क्योंकि रीति की फुल फॉर्म असिस्टेंट मैकेनिकल वाले एग्जामिनर में पूछ चुके हैं, तो याद रखना कि सीएम ऑफ राजस्थान तो इसका चेयरमैन होगा, लेकिन इसका सीईओ कौन सी पोस्ट पर बैठा व्यक्ति होगा, प्रशासनिक सचिव, और वो भी कौन से विभाग में, आयोजना विभाग में। अब देखो मैं आपके दिमाग को जागृत अवस्था में लाती हूँ कि नीति बनाने का काम अस, असलियत में कौन सा विभाग करता है, आयोजना। आयोजना का मतलब ही क्या होता है, आपको प्लान करना है। ये प्लानिंग डिपार्टमेंट है, इंग्लिश में से क्या बोलते हैं, प्लानिंग डिपार्टमेंट। तो आयोजना विभाग, तो प्लानिंग डिपार्टमेंट के टॉप मोस्ट सेक्रेटरी को ही इसका क्या बनाना पड़ेगा, सीईओ बनाना पड़ेगा। अब देखो कई बार पढ़ के नहीं जाते ना तो बुद्धि एकदम फिर जाती है। हमें ये लगता है कि जब अध्यक्ष हमारा सीएम है तो मुख्य कार्यकारी अधिकारी हमारा चीफ सेक्रेटरी होगा, और ये आप अपने साथ क्या करते हैं, बहुत बड़ा गफलत करते हैं। और एग्जामिनर इतना कमीना है कि वो आपको फर्स्ट ऑप्शन यही देता है कि मुख्य कार्यकारी अधिकारी जो है वो कौन होगा, राजस्थान का मुख्य सचिव। और उस समय आपको उस पोस्ट के लिए इतना प्यार, इतना प्यार उमड़ रहा होता है, क्योंकि रिवीजन नहीं किया हुआ होता और दिमाग की बत्ती भी नहीं जली हुई होती, तो उस केस में आप चीफ सेक्रेटरी करके आ जाते हो। मत करके आना, सीईओ पूछे तो प्लानिंग डिपार्टमेंट का जो टॉप मोस्ट प्रशासनिक सचिव होगा वही इसका क्या होगा, मुख्य कार्यकारी अधिकारी होगा। क्यों? क्योंकि सीएस के पास, चीफ सेक्रेटरी के पास ढेरों काम है। और यही कारण है कि मुझे अंदर से स्ट्रॉन्ग फीलिंग है कि ये क्वेश्चन जो है, ये वाला क्वेश्चन, सीईओ वाला क्वेश्चन आगामी एग्जाम्स में जरूर आएगा। अब अपन चलते हैं ग्यारह नंबर पॉइंट पर, भारत का प्रथम भू विरासत स्थल। बहुत बार पूछ लिया गया है, रामगढ़ जो क्रेटर है बारह का वही है। एक सौ पैंसठ मिलियन वर्ष पहले इस पर क्या हुआ था, उल्कापात हुआ था, उसकी वजह से ये क्रेटर का लेक बना है। क्लियर? यहाँ हम ज्यादा ठहरेंगे नहीं क्योंकि बच्चे बच्चे को पता है कि राजस्थान का पहला जो क्रेटर है और पूरे भारत का जो क्रेटर है वो कौन सा है, आपका रामगढ़ क्रेटर है बारह का। हाँ, अब देखो ये इंपॉर्टेंट है, पैरा शूटिंग वर्ल्ड कप। अब para shooting, shooting para shooting का वर्ल्ड कप है, कहाँ हुआ है, दिल्ली में हुआ है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, रुद्रांश खंडेलवाल कहाँ के हैं रुद्रांश, तो भरतपुर के हैं। अब रुद्रांश के बारे में क्या याद रखना कि रुद्रांश जो है वो 50 मीटर पिस्टल में खेलते हैं। किसमें खेलते हैं, 50 मीटर पिस्टल। अब पैरा है ना तो कैटेगरी याद रखनी होगी, तो रुद्रांश की जो कैटेगरी है वो है एस एच फोर, ठीक। अब इन्होंने क्या जीता है? टीम, पहली इंपॉर्टेंट बात टीम में भी और व्यक्तिगत स्पर्धा में भी। दूसरी बात क्या जीता है? रजत पदक जीता है। तो देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, अब इसको बाहर निकालते हैं, हमें ल-, याद रखना है एक खिलाड़ी का नाम। अब खेल आते ही हमें ना अपने बीपी नहीं बढ़ाने होते, खेल आते ही हमें क्या करना होता है, एकदम सिंपल सिंपल। रुद्रांश कहाँ से है? रुद्रांश राजस्थान में भरतपुर से है, ठीक बात। अब रुद्रांश के बारे में याद रखना है कि ये बंदा है ना खेलने गया था, क्या खेलता है ये? शूटिंग। लेकिन शूटिंग में भी ये क्या खेलता है? पैरा शूटिंग, पैरा वाला गेम खेलता है। अब ये शूटिंग का कौन सा चैंपियनशिप खेलने गया था? वर्ल्ड कप 2024 का। कहाँ गया था भाई? दिल्ली गया था। दिल्ली गया था, इतना पैसा खर्च किया, कुछ कमा के लाया? बिल्कुल लाया। टीम के साथ प्लस सोलो दोनों मोड में ये क्या जीत के लाया? सिल्वर जीत के लाया। अब सिल्वर जीत के लाया, पर ये तो बता दो बंदे की कैटेगरी क्या थी? तो एस एच फोर थी, और बंदा 50 मीटर का क्या चलाता है? पिस्टल चलाता है, ठीक। तो अब याद रखना, अगर एग्जामिनर क्वेश्चन पूछे कि 50 मीटर के पिस्टल के अंदर जो रजत पदक हमें मिला है एस एच फोर कैटेगरी के अंदर, वो भरतपुर का कौन सा जो, अ, खिलाड़ी है वो खी-, अ, लेकर आया है, वो है आपका रुद्रांश। अब देखो लड़कियां भी पीछे नहीं है, है ना, लड़कियां तो आंखों से ही गोली मार देती है, लड़कों को तो हाथ की जरूरत पड़ती है ना, गाने सुने है ना, अखियों से गोली मारे तो बस वही, तो लड़कियों को तो हाथों की भी जरूरत नहीं है। इसलिए देखा करो लड़कियों का शूटिंग के अंदर सक्सेस रेट बहुत ज्यादा है, बचपन से आंखों से गोली मारना सीखी है वो, ठीक है, आंखों से मारती है, जबान से मारती है गोली, लड़कों को थोड़ा क्या लेना पड़ता है, ट्रेनिंग लेना पड़ता है। तो देखो मोना अग्रवाल, अब मोना अग्रवाल ये 10 मीटर एयर राइफल, और उनकी कैटेगरी कौन सी है? एस एच वन। और ये देखो गोल्ड जीता है, है ना, कितनी बड़ी बात। क्योंकि देखो अभी बताया आपको कि गोली मारने में तो लड़की आंखों से ऐसे ही फर्स्ट है, है ना, बाद में वो सक्सेस रेट लाएगी हाथ से गोली मारने में, पहला काम तो वो आंखों से ही कर देती है। चीन को हरा कर लाई है, ये भी इंपॉर्टेंट है, किसको हरा के लाई है? चीन को। मिश्रित टीम में आदित्य गिरी के साथ रजत पदक भी जीता है। और इन्हीं मोना अग्रवाल ने अभी पेरिस पैरा ओलंपिक का क्या ले लिया है? टिकट ले लिया है। तो बहुत सिंपल है, एक रुद्रांश याद रखना है, एक मोना याद रखनी है। मोना के बारे में याद रखना है 10 मीटर एयर राइफल, और कौन सा कैटेगरी? एस एच वन। अब देखना गोल्ड ही लाएगी, क्यों? क्योंकि आंखों से गोली मारने में लड़कियां एक्सपर्ट होती हैं, इसलिए ये सोलो मोड के अंदर क्या लाई? गोल्ड लाई। और किसको हरा के लाई? तो बागड़ बिल्ले चीन को हरा के लाई। और सबसे बड़ी गड़बड़ कहाँ हो गई? जब इसके साथ आ गए आदित्य गिरी, तब वो अखियों से गोली तो चली लेकिन इतनी अच्छी नहीं चली, सिर्फ इसलिए क्या जीता इसने? सिल्वर मेडल जीता। क्लियर? तो देखो ये रहा, हाँ अब एक बार और करते हैं। पहले देखो मोना अग्रवाल को याद करते हैं। अब मोना अग्रवाल के बारे में याद रखना है, दिल्ली गई। क्यों गई थी ये दिल्ली? पैरा शूटिंग के लिए गई थी। अब पैरा शूटिंग का क्या चल रहा है भाई? वर्ल्ड कप गया वर्ल्ड कप। अब लड़की है, मतलब गोली मारने में एक्सपर्ट है। कौन सी गोली याद रखनी है? टेन मीटर एयर राइफल, है ना, एयर राइफल कैटेगरी भी याद रखना एस एच वन। अब टीम, सॉरी टीम नहीं, व्यक्तिगत स्पर्धा में क्या लाई? तो व्यक्तिगत स्पर्धा के अंदर, व्यक्तिगत में तो लाई गोल्ड जीत कर, हराया किसको भाई? तो चाइना को हराया। लेकिन मिक्स में क्या करा इन्होंने? मिक्स में इन्होंने क्या जीता है? रजत पदक जीता है। साथ में कौन थे इनके? इसके अंदर साथ में इनके थे आदित्य गिरी। ठीक, अब रुद्रांश के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन है आप लोग टाइप करोगे कि रुद्रांश की इंफॉर्मेशन आपको कितनी कितनी याद रखनी है। अब हम चलते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन पर, जो कि अगेन क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है। अब क्या कह रही है स्कीम? मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य माँ वाउचर योजना। ये आठ अगस्त से लागू हो गई है राजस्थान में। अपन जब अगस्त का Current Affairs पढ़ेंगे राजस्थान का, तब आपको देखने को मिलेगा। तो मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य माँ वाउचर योजना पायलट प्रोजेक्ट पर, पहला क्वेश्चन यही बनता है कि ये पायलट प्रोजेक्ट पर कहाँ लागू हुई थी? तो ये पायलट प्रोजेक्ट पर लागू हुई थी आपके बारां में, भरतपुर में और फलोदी में। सबसे इंपॉर्टेंट बारां, फिर भरतपुर और फिर फलोदी में लागू हुई थी। लेकिन ये आठ मा, आठ मार्च 2024 को पायलट प्रोजेक्ट के लिए चली थी चिकित्सा और स्वास्थ्य विभाग की। आठ अगस्त 2024 से ये संपूर्ण राजस्थान में शुरू होगी। तो पहले समझते हैं माँ वाउचर को। तो माँ वाउचर पे बाद में जाएंगे, पहले ये देखेंगे कि ये माँ वाउचर पायलट प्रोजेक्ट पर कब जा रहा है। तो पायलट प्रोजेक्ट पर तीन डिस्ट्रिक्ट में जा रहा है, बारां में जा रहा है, भरतपुर में जा रहा है और फलोदी में जा रहा है। लेकिन संपूर्ण राजस्थान में किस दिन से लागू हो गई है? आठ अगस्त 2024 से। अब ये है क्या, बहुत सिंपल है। जो गर्भवती महिलाएं हैं ना, उनका अल्ट्रासाउंड होता है, सोनोग्राफी होता है। अब वो सोनोग्राफी के लिए अगर सरकारी अस्पताल में क्या नहीं उपलब्ध है, सोनोग्राफी का सुविधा उपलब्ध नहीं है, तो वो किसी भी निजी अस्पताल से दूसरी या तीसरी, दूसरी तिमाही, दूसरी और हाँ तीसरा तिमाही में क्या करा सकते हैं, अपना निजी अस्पताल से भी स्कैन करा सकते हैं। सरकार उनकी तरफ से क्या कर देंगे, भुगतान कर देंगे। तो बेसिकली क्या है कि अगर सरकार के अंदर उपलब्धता नहीं है सोनोग्राफी की, तो आप निजी जगह पे जाइए, निजी हॉस्पिटल भी जाइए, वहां पे भी स्कैन उपलब्ध है, बस आपको पैसे नहीं देने, पैसे कौन दे देगा, राजस्थान गवर्नमेंट। इसीलिए पीछे वाउचर शब्द का क्या हुआ है, इस्तेमाल हुआ है। अब देखो इसका हम क्या देखते हैं उद्देश्य। सरकारी अस्पतालों में सोनोग्राफी की सुविधा नहीं है, उन क्षेत्रों में निजी सोनोग्राफी केंद्रों पर दूसरी या तीसरी तिमाही से निशुल्क जांच सुविधा हेतु। तो बहुत अच्छी स्कीम है सरकार की। तो हम लिखते हैं माँ वाउचर। कौन सा वाउचर? माँ। देखो जितने भी शब्द है ना, उसमें ये शब्द बहुत प्यारा है, लिखने में भी इतना अच्छा, सिंपल एक शब्द का। अब ये पायलट प्रोजेक्ट पर।
पायलट प्रोजेक्ट पर 8 मार्च 2024 को। कहाँ शुरू हुई है पायलट प्रोजेक्ट पर? तो ये पायलट प्रोजेक्ट पर शुरू हुई है आपके बारां में, ये आपके शुरू हुई है भरतपुर में, और ये आपके शुरू हुई है फलोदी में। चिकित्सा विभाग की है, लेकिन ये पूरे राजस्थान में किस दिन से लागू है एकदम परफेक्ट याद रखना, 8 अगस्त 2024 को। कब से लागू है? 8 अगस्त 2024 को लागू है। इसका उद्देश्य बहुत सिंपल है कि ऐसी जगह जहाँ पे सरकारी अस्पतालों में सोनोग्राफी स्कैन नहीं किया जा सकता तो फिर वो निजी अस्पताल जाएंगी, वहाँ स्कैन कराएगी दूसरी या तीसरी तिमाही में, सेकंड या थर्ड ट्राइमेस्टर में, इंग्लिश में बोलते हैं, अब इतना नॉलेज नहीं है इन सब चीज़ों का, तो सेकंड या थर्ड ट्राइमेस्टर के अंदर जो उनका स्कैन होता है वो फ्री हो जाएगा, सरकार और अपनी तरफ से उनको क्या दे देगी, पैसे दे देगी। तो क्लियर, आगे चलें तो अब अच्छे बच्चों की तरह एक, अ, अ, स्टडी ओरिएंटेड, टारगेट ओरिएंटेड बच्चों की तरह फटाफट से लिख दो कि लोग 18वीं लोकसभा के बारे में क्या याद किया, देवी कोट जैसलमेर के बारे में क्या याद किया आपने अब तक, फिर आपने, अ, यूसुफ मेवाती, गफरुद्दीन, मोइनुद्दीन खान, इन सब का नाम क्यों याद आना चाहिए, ये भी टाइप कीजिए। Then मुझे ये भी बताइए आपकी, अ, सुंदर कांति जोशी पुरस्कार के बारे में आपने क्या-क्या याद आ रहा है, रैंडमली, एकदम एकदम रैंडम क्या याद आ रहा है, ई विधान से आपको क्या याद आ रहा है, ये सब चीज़ें जो अभी मैंने बोली है वो मुझे आप क्या करके दीजिए, टाइप करके दीजिए। अगर टाइप नहीं करना चाहते तो इसी वक्त अपनी कॉपी में नोट कीजिए। अगर ये फॉर्मूला आपने क्लास के साथ अपनाया तो बेशक आप में बदलाव ज़रूर शुरू होगा और वो बदलाव की खुशी इतनी ज़्यादा होगी कि आप टाइप करके मुझे ये भी बताएंगे कि मैम हमें अब सच में चीज़ें क्या होने लगी है, याद होने लगी है, दिमाग में ठहरने लगी है, क्वेश्चन देखते ही याद आने लगी है। ठीक, मेरा तो बस इतना सा ही उद्देश्य है कि आप अपने उद्देश्य में सफल हो जाएं, उसके लिए चाहे मुझे जो करना पड़े मैं करने को तैयार हूँ। आगे चलें अपन, चलो। हाँ, भारतीय पैरा ओलंपिक समिति, हाँ अपने रुद्रांश और मोना को मत भूलना, तो रुद्रांश अगर खंडेलवाल और मोना अग्रवाल के बारे में भी टाइप कीजिए। अब देखो भारतीय पैरा ओलंपिक समिति, फिर से क्वेश्चन आने की संभावना नहीं पूछा गया है कि अध्यक्ष किसे बनाया गया है, आपके देवेंद्र झाझड़िया को। ठीक, अब देखो अगला इंपॉर्टेंट चीज, नमो ड्रोन दीदी योजना। अब ये बताओ एहिंगा क्या है, है ना, मैं, मैंने एहिंगा पर आपको ज्यादा ज्ञान दिया ही नहीं ना आपसे ज्यादा लिखवाया, तो अब मुझे बताइए कि एहिंगा क्या है। अब देखो नमो ड्रोन दीदी योजना केंद्र सरकार की योजना है, पहली इंपॉर्टेंट चीज ये याद रखनी है। फिर उद्देश्य क्या है, देखो उद्देश्य बहुत सिंपल है, ये आपका खेत है, मेरा भी हो सकता है पर मैं भी आपका बना रही हूँ खेत, ठीक है, क्योंकि मैं चाह रही हूँ कि आप लोग जल्दी से नौकरी लग जाए। तो ये आपका खेत है, अब इस खेत के अंदर आपने उपज ज़्यादा चाहिए, क्या चाहिए? उपज ज़्यादा चाहिए। अब उपज ज़्यादा चाहिए तो आपको कीटनाशक डालने पड़ेंगे और भी दवाई का क्या करना पड़ेगा, स्प्रे। एक स्प्रे करते हो आप यहाँ खड़े होकर, और एक आपकी ये मक्खी जो है, नकली मक्खी, ये ऊपर से करेगी। ये जब ऊपर से स्प्रे करेगी तो सब जगह इक्वली स्प्रे होगा और आपका खर्चा भी क्या करेगा, बचेगा। तो नमो ड्रोन, नमो दीदी, नमो ड्रोन दीदी जो योजना है सेंट्रल गवर्नमेंट की, कि ग्रामीण महिलाओं को रोजगार के बेहतरीन अवसर उपलब्ध कराना, राजस्थान के गड़ेपान कोटा से शुरू 104 महिला एसएचजी समूहों को खेती के लिए, देखो आ गया ना, खेती के लिए क्या दिए गए हैं, ड्रोन। तो बहुत सिंपल कि नमो ड्रोन दीदी योजना, तो दीदी को क्या दे दो, ड्रोन दे दो। देखो इस बार दीदी को एप्पल नहीं देना, आईफोन नहीं देना, दीदी को क्या देना है, ड्रोन, ताकि दीदी अपने रोजगार को क्या कर सके, बढ़ा सके, अपनी उपज को बढ़ा सके। तो केंद्र सरकार ने गड़ेबान कोटा के अंदर एक शिविर लगाया और शिविर लगा के कहा कि लो ये 104 जो महिला एसएसजी हैं इनको हम क्या दे रहे हैं, खेती के लिए ड्रोन दे रहे हैं, ताकि वो ड्रोन से क्या कर सके, बेहतर स्प्रे करके अच्छा सा दवाई दे के उपज को बढ़ा सके। क्लियर? आगे चलते हैं। हाँ, अब देखो फिर से आ जाते हैं एक बार नमो दीदी वाले पर, नमो ड्रोन दीदी है ना। लखपति दीदी के बारे में कुछ याद आ रहा है? राजस्थान में कितनी लखपति दीदी बनानी है, जल्दी से टाइप करो। पिछला मैं कभी भी पूछ सकती हूँ, देखो भले ये मेरी ऑनलाइन क्लास हो लेकिन फिर भी मैं हूँ तो मैं ही और पढ़ने वाले आप ही हैं, तो आप लोग ध्यान रखें कि मैं कभी भी पिछला Current Affairs भी आपको पूछ सकती हूँ। और आज मैं आपको पूछ रही हूँ इस क्लास के अंदर लखपति दीदी राजस्थान में कितनी बनेगी। अब देखो नमो ड्रोन दीदी, तो ये जो आपकी नमो ड्रोन दीदी है ना, नमो ड्रोन दीदी के बारे में याद रखना केंद्र सरकार की है। अब केंद्र सरकार क्या चाहती है कि बेचारी जो हमारी प्यारी सी ग्रामीण महिलाएं हैं उनका क्या बढ़ जाए, ग्रामीण महिलाओं का रोजगार बढ़ जाए, रोजगार का अवसर बढ़ जाए। तो उन्होंने कुछ नहीं किया, गए वो कहाँ पे, गड़ेपान कोटा। कहाँ गए, गड़ेपान कोटा। गड़ेपान कोटा जाकर क्या किया उन्होंने, गड़ेपान कोटा जाकर कम से कम 104 एसएसजी ऐसे थे महिलाओं के जो किससे संबंधित थे, खेती से संबंधित थे, किसानी से संबंधित थे। उनको जाकर क्या बांटे, ड्रोन बांटे। क्या बांटे उनको, ड्रोन बांटे। सिंपल। अब आ जाओ 16 नंबर क्वेश्चन, 16 सॉरी क्वेश्चन 16 नंबर क्या लिखा हुआ है, न्याय विभाग का हमारा संविधान हमारा सम्मान कार्यक्रम कहाँ हुआ था, एमजीएसयू बीकानेर। तो हमारे एमजीएसयू बीकानेर के अंदर हुआ था ये कार्यक्रम, जिसमें डीवाई चंद्रचूड़ खुद आए थे और यहाँ से एक ई कोर्ट क्या करके गए, वो शुरू करके गए। सिंपल है। फिर देखो 17 नंबर, स्टेट हैप्पीनेस रिपोर्ट 2024। भाई खुशहाली रिपोर्ट के अंदर राजस्थान कितने नंबर पे है, तो राजस्थान 13वें नंबर पे है। कितने नंबर पर है राजस्थान, 13। तो याद रखो खुश रहने में, खुशियों में राजस्थान कितने नंबर पर है, तो खुशियों में राजस्थान है 13, है ना, तेरी खुशियां, है ना, तेरा, तेरी खुशियां, ऐसे याद रख लेना, तेरी खुशियां।
18 नंबर देखो, सिंपल सिंपल है, इलेक्ट्रिक वाहनों की खरीद में राजस्थान का चौदहवां स्थान है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक वाहनों की खरीद में राजस्थान कितना है, चौदह। तो देखो तेरह, देखो तेरह खुशी हो गई, खुशी होने के बाद आपने क्या खरीद लिया, इलेक्ट्रिक स्कूटर चौदह, तो तेरह और चौदह याद रखना। क्लियर, आगे चलूं, चलो हाँ। अब देखो उन्नीस नंबर, सीएससी दिल्ली की रिपोर्ट अनुसार भारत के तीन सर्वाधिक प्रदूषित शहर में तीसरे स्थान पर कौन आ गया, अरे बाबा हनुमानगढ़। तो हनुमानगढ़ सीएससी सेंटर फॉर जो एनवायरनमेंट वाली संस्था है ना सीएससी, उसने ये कहा है कि अगर भारत के तीन प्रदूषित शहर देखें तो तीन भयंकर हैं और तीसरा जो राजस्थान का कौन सा है, हनुमानगढ़ है। इसको हमें सिर्फ क्या करना है, रीड करना है, ज्यादा हमें इस पर क्या नहीं जाना, जोर नहीं देना। फिर आप मुझे बताओगे कि खुशियों में राजस्थान का नंबर कौन सा है, है ना। खुशियों में राजस्थान जो है वो, आप देखो खुशियों में मैंने गलत लिख दिया स्पेलिंग, तो खुशियां जो है, खुशियों में राजस्थान कितने नंबर पर है, पहली बात राजस्थान का नंबर कितना है, तेरह है ना। और इलेक्ट्रिक वाहनों के अंदर कितना है, इलेक्ट्रिक वाहनों की खरीद में कितना है, ये ये दो चीज बताओ। अब देखो सीएससी दिल्ली की रिपोर्ट के अनुसार भारत के तीन सर्वाधिक प्रदूषित शहर में तीसरे स्थान पे कौन है आपका, हनुमानगढ़ है। सर्वाधिक प्रदूषित शहर जो राजस्थान का है वो कौन कौन से हैं, एक नंबर पे हनुमानगढ़, दूसरे नंबर पे है धौलपुर, तीसरे नंबर पर भिवाड़ी और चौथे नंबर पर कौन है, गंगानगर। अब आपने अगर राजस्थान में उद्योग वाला टॉपिक पढ़ा है, हनुमानगढ़ में ज्यादा है, हनुमानगढ़ के अंदर ज्यादा है आपका प्रदूषण, धौलपुर के अंदर कांच इंडस्ट्री बहुत फेमस है, है ना, धौलपुर का कांच उद्योग बहुत फेमस है, तो धौलपुर में नो डाउट क्या होगा, पॉल्यूशन ज्यादा होगा। भिवाड़ी पूरा का पूरा इंडस्ट्रियल एरिया है, यहाँ पे भी ज्यादा होगा। गंगानगर में बहुत सारी शुगर मिल्स हैं और उन्हीं शुगर मिल्स की वजह से गंगानगर में भी पॉल्यूशन का लेवल क्या आया है, ज्यादा आया है, प्लस पराली जलाने के कारण भी, क्या जलाने के कारण, पराली जलाने के कारण भी। अब देखते हैं न्यूनतम वायु प्रदूषित शहर। अब जो न्यूनतम वायु प्रदूषित शहर है वो कौन कौन से हैं, तो देखो बेचारा सिरोही एकदम अरावली के टॉप पे एकदम आनंद ही आनंद, कोई प्रकार का कुछ ज्यादा पॉल्यूशन है नहीं। दूसरे नंबर पे कौन है, बाड़मेर, बड़ा चर्चा में अभी बाड़मेर। तीसरे नंबर पे कौन है, अजमेर। चौथे नंबर पे कौन है, प्रतापगढ़ है। तो इस पूरी की पूरी न्यूज हेडलाइन को हमें सिर्फ क्या करना है, रीड करना है, ठीक है। आगे चलूं, पढ़ो के रखोगे, चलो। अब देखो बीस नंबर, बीस नंबर क्या कह रहे हैं, बहुत सिंपल है। बांसवाड़ा के भू, भू बांसवाड़ा के अंदर जो भू विभाग है ना, खनन विभाग, उसके अंदर हाँ ये भूकिया है, ये क्रिया नहीं है, भूकिया जगपुरा। देखो भूकिया जगपुरा का हमने पहले भी क्वेश्चन किया था, राजस्थान के अंदर सोना का सबसे ज्यादा भंडार मिला है भूकिया जगपुरा में, लेकिन हमें इस बार दूसरा नाम याद रखना होगा क्योंकि गवर्नमेंट पूछ सकती है। दूसरा जगह कौन सा है? कांकरिया गारा। देखो इस बार भूकिया के साथ भूकिया पूछ लिया आपको, भूकिया जगपुरा, ये क्या कर लिया आपको, बहुत बार पूछ लिया है ना, और इतना पूछ लिया कि अब ये एग्जॉस्ट थक गया है। अब दूसरा नाम याद रखना है, वो दूसरा नाम कौन सा है? कांकरिया गारा। ये भी कहाँ है आपका? बांसवाड़ा के अंदर है। और ये भी क्यों फेमस है? ये भी सोने के भंडारों के लिए। तो भाई राजस्थान की सभी औरतों को मैं ये कह सकती हूँ कि अब हम और, और ज़्यादा पहनेंगे गहना, क्यों हमारे यहाँ निकल रहा है, क्यों नहीं पहनेंगे, अब तो और पहनेंगे, पहले भी पहनते थे, अब तो फुल ऑन पहनेंगे, ठीक है। ये भी कौन सा है? सोने के भंडार के लिए फेमस है। अब देखो इक्कीस, इक्कीस हमें जस्ट पढ़ना है। राजस्थान में तेंदुओं की संख्या कितनी है? राजस्थान के अंदर तेंदुओं की संख्या सात सौ इक्कीस, बस इतना सा याद रखना है, सेवन टू वन। ये राजस्थान के अंदर क्या है आपके? तेंदुओं की संख्या है। फिर देखो Rajasthan state road development corporation की अध्यक्ष, इंपॉर्टेंट पॉइंट, अब सिर्फ ऐसे याद रखो स्टेट रोड डेवलपमेंट। अब स्टेट रोड डेवलपमेंट का चेयरमैन किसे बनाया गया है? तो दिया कुमारी जी को बनाया गया है, जो कि हमारी कौन है? डिप्टी सीएम है, ठीक। अगला इंपॉर्टेंट चीज जो आपने याद रखना है, राजस्थान विरासत संरक्षण और संवर्धन। तो देखो राजस्थान की विरासत का संरक्षण और संवर्धन करने के लिए आप किसे लाए हैं? ओंकार सिंह लखावत को। और ये दूसरी बार इस पोस्ट पे बैठे हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। फिर देखो राजस्थान, ये भी इंपॉर्टेंट है, राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन का अध्यक्ष। तो जो क्रिकेट का माथा पच्ची है उसके लिए आप किसको ला रहे हो? धनंजय सिंह खींवसर को ला रहे हो। तो बहुत अच्छे से टाइप करो, स्टेट रोड आ जाए तो कौन अध्यक्ष होगा, राजस्थान की विरासत को सहेजना हो तो कौन सा नाम होगा, राजस्थान में बढ़िया क्रिकेट खेलना हो तो कौन सा नाम होगा, या ऐसे बताइए कि धनंजय जी जो हैं वो किससे संबंधित है, क्या बचपन में धनंजय ने बहुत क्रिकेट खेला है? अब मुझे ये बताएं क्या ओंकार सिंह जी है वो बहुत ज़्यादा राजस्थान के आर्ट एंड कल्चर को फ्लरिश करने वाले हैं या नहीं है, यानी कि विरासत पे फोकस करने वाले हैं या नहीं है, और क्या जो हमारी प्रिंसेस है वो स्टेट के रोड के बारे में कुछ बोलने वाली है या नहीं बोलने वाली। तो बहुत आसान सी कि प्रिंसेस को दे दी स्टेट की रोड, क्योंकि भाई वो पहले से राजकुमारी थी, अब वो डिप्टी सीएम बन गई हैं, तो हमने प्रिंसेस को रोड का जिम्मा दे दिया। हमने लखावत जी को, ओंकार सिंह लखावत जी को कहा कि आप किसे संभाले विरासत को, और धनंजय जी ने क्या किया है, बचपन में बहुत क्रिकेट खेला है, तो हमने उसे राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन का चेयरमैन बना दिया है। कूल एकदम, आगे चलें, चलो।
25 नंबर, 25 नंबर पे जाने से पहले अब खुशियों में राजस्थान की रैंक बताओ। खुशियों में किसकी रैंक बतानी है आपने? राजस्थान की रैंक बतानी है, पहली बात, पहला क्वेश्चन। दूसरा इलेक्ट्रिक वाहन में, ठीक। तीसरा धनंजय सिंह खींवसर, इनका नाम क्यों याद आना चाहिए, ठीक। दूसरा दिया कुमारी जी क्यों याद आनी चाहिए आपने। फिर अगली बात ओंकार सिंह लखावत, ओंकार सिंह लखावत ये क्यों याद आने चाहिए। अब अपन चलते हैं अंकित खंडेलवाल पर। अब मुझे बताइए कि राजस्थान का न्यूनतम प्रदूषित शहर हनुमानगढ़ है या सिरोही है, इन दोनों में से कौन सा आंसर सही है ये बताइए। अब देखो अंकित खंडेलवाल, अब यहीं पे मैं आपसे पूछती हूँ रुद्रांश खंडेलवाल, अंकित खंडेलवाल है तो हम किसकी बात कर लेते हैं, रुद्रांश खंडेलवाल की। तो रुद्रांश खंडेलवाल के बारे में मैंने आपको जो कुछ बताया है वो आपने मुझे क्या करना होगा, अभी टाइप करके देना होगा। अब देखो अंकित खंडेलवाल जयपुर के स्वच्छ भारत अभियान का क्या बना है, ब्रांड एम्बेसडर बना है। इजी। हाँ अभी देखो बहुत सारे मेले पूछे थे ना, तो अब अभी हमें एक मेला याद रखना है, विभीषण मेला। विभीषण मेला राजस्थान में कहाँ लगता है? कैथून कोटा में। कहाँ लगता है? कैथून कोटा में, 24 मार्च 2024 को। अब 27 नंबर देखो, मजे की बात देखो, अब तक हम सिर्फ गाय का दूध पीते थे, भैंस का दूध पीते थे, अब हम राजस्थान के अंदर ऊंट का भी दूध पियेंगे और सरस इसे बाकायदा बेचने वाला है। तो सरस ने अभी क्या किया है, देखो ये रहा सरस ब्रांड का, है ना, ऐसे तो कौन लेगा सरस ब्रांड का। और नो डाउट ऊँटनी का दूध कितना ज्यादा मतलब पौष्टिक तो है, पर उसका टेस्ट कितना अजीब सा होगा पता नहीं। अब सरस ब्रांड का ऊँटनी का दूध 20 रुपए में, देखो इतना सस्ता, 20 रुपए में कितना मिलेगा, 200 ग्राम मिलेगा। अब इस हेतु क्या किया है आरसीडीएफ ने, Rajasthan corporation of dairy foundation ने बीकानेर की बहुला फूड्स प्राइवेट लिमिटेड और उर्मुल सीमांत समिति के बीच में क्या कर लिया है, समझौता। तो ऑन एंड ऑन क्या याद रखना है कि बीकानेर के अंदर बहुला करके एक कंपनी है और बीकानेर के अंदर एक समिति है उर्मुल, इन दोनों के बीच में समझौता हुआ है किसकी प्रेजेंस में, आरसीडीएफ की प्रेजेंस में। और आरसीडीएफ कह रही है कि सरस ब्रांड का आप ऊँटनी का दूध बेचो, 200 ग्राम बेचो, कितने में, 20 रुपया में। तो याद रखना इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जामिनर थोड़ा ऐसे आउटडेटेड हुआ तो पूछ लेगा। चलो हाँ, 28 स्कूल एट होम बहुत इंपॉर्टेंट है, तो मतलब आपको स्कूल कहाँ उठा के ले आनी है, घर पे। शैक्षणिक हेल्पलाइन है ये, एक शैक्षणिक क्या है, हेल्पलाइन है। अब स्कूल किसके लिए घर पे उठ के आती है, जो विशेष योग्य जन है, जो दिव्यांग है। अब देखो अगर आप स्कूल जा सकते हो, कोई बीमारी नहीं है आपको, भगवान ने ऊपर से कंप्लीट करके भेजा है, आप मजे से स्कूल जाओगे ना, स्कूल आपके यहाँ क्यों आएगी भला। अब स्कूल एट होम किसके लिए, जो नहीं जा सकता या जिसके कुछ दिक्कत है, जो विशेष योग्य जन है, दिव्यांग है। तो यहाँ पे यही लिखा हुआ है, शैक्षणिक हेल्पलाइन है कक्षा 1 से 12 तक के लिए विशेष योग्य जन निदेशालय के अधीन विशेष विद्यालयों के विद्यार्थियों के लिए, कि जो स्पेशल बच्चे हैं ना उन्हीं के लिए है। तो सिंपल इसी से इसको याद रखना, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। इसको हम सिर्फ क्या करेंगे, रीड करेंगे, इसको रटने के पीछे हम नहीं दौड़ेंगे। फिर देखो रामाश्रय, आज क्वेश्चन देखना, रामाश्रय पूछ लिया गया है, न्यूज़पेपर के अंदर भी आया था। तो रामाश्रय क्या है, तो राजस्थान सरकार ने कहा कि जो बूढ़े लोग हैं उनके लिए एक सेपरेट डिपार्टमेंट बना देंगे इस हॉस्पिटल के अंदर, और उसे क्या नाम दे देंगे, रामाश्रय नाम दे देंगे। तो राजस्थान सरकार द्वारा सभी, देखो ये चीज पे ध्यान रखना, सभी जिला अस्पतालों में वृद्धावस्था विशेष इकाई है, ये वृद्धावस्था विशेष इकाई है। वर्तमान में 49 चिकित्सालयों में ये सुविधा मिलती है। तो देखो यहाँ पे लिख लो रामाश्रय क्या है, रामाश्रय नाम बड़ा अच्छा है, रामाश्रय। अब रामाश्रय क्या है कि भाई जितनी भी सभी जिला की अस्पताल है, जिला की क्या है, हॉस्पिटल है, इन सारी की सारी हॉस्पिटल में, इन सारी की सारी हॉस्पिटल के अंदर क्या क्या बनेगा, एक एक यूनिट बनेगा। ये यूनिट किससे रिलेटेड होगा, वृद्धावस्था से रिलेटेड होगा। वृद्धावस्था की डिजीज होती है ना, उनसे रिलेटेड होगा। अभी देखो रतन टाटा का निधन हो गया है ना, उसमें क्या लिखा हुआ था कि एज रिलेटेड फैक्टर था। तो वृद्धावस्था जो है उससे रिलेटेड ये इकाई है। और इतना बड़ा प्यारा काम कौन कर रहा है, राजस्थान गवर्नमेंट कर रही है। और मुझे अच्छे से याद है मार्च में राजस्थान पत्रिका के अंदर सीएम का फोटो भी आया था जब वो रामाश्रय का क्या कर रहे थे, इनॉग्रेशन कर रहे थे। तो रामाश्रय पे क्वेश्चन पूछ लिया, अभी हम देखेंगे भी। हाँ आगे चलते हैं तीस नंबर पॉइंट पर। तीस नंबर पॉइंट पे क्या लिखा हुआ है, बाखासर बाड़मेर। अब देखो बाखासर बाड़मेर इंपॉर्टेंट है। आपने जब राजस्थान का स्टैटिक ज्योग्राफी पढ़ा होगा ना, तो आपको पता होगा कि जो पाकिस्तान के साथ हमारा बॉर्डर लगता है ना, उसका लास्ट पॉइंट है बाखासर, है ना, हिंदुल मलकोट से लेके बाखासर तक। बाखासर ही वो जगह है जहाँ पे एयर स्ट्रिप रोड बनी हुई है, नाइन एकड़ के है बाखासर में, सीधा विमान उतर सकता है रोड पर, तो वो भी जगह बाखासर है। और बाखासर के ठीक उधर आप किसको देखते हो, पाकिस्तान को देखते हो। तो बाखासर बाड़मेर के अंदर क्या बनाया गया है, सूखा बंदरगाह, बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रथम सूखा बंदरगाह राजस्थान का यहाँ बना है। बाड़मेर तथा जालोर जिले को गुजरात के समुद्री रास्ते से जोड़ने की क्या है, प्लानिंग है कि भाई बाड़मेर और जालोर को गुजरात के समुद्री रास्ते से जोड़ देंगे। तो पहला ड्राई पोर्ट है ये राजस्थान का, कौन सा पोर्ट बना है, ड्राई पोर्ट। बीकानेर में बनने वाला था पर फिर नहीं बना, पर बखासर में बना है तो भी हम खुश है, होना चाहिए ड्राई पोर्ट, तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें। फिर देखो इकतीस मार्च, सॉरी इकतीस नंबर पॉइंट, सात मार्च 2024 को अजमेर के पंचशील में साइंस पार्क की स्थापना। तो इसे तो सिर्फ क्या कर लो, रीड करो और छोड़ो। अब अपन बात करते हैं फिर से किसकी, बखासर की।
हाँ, तो हमें बाखासर की बात करनी है, तो याद रखना है ये हमारा पहला क्या है, फर्स्ट क्या है, ये हमारा ड्राई पोर्ट है। सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है। फिर आप लोगों को पता है हमने क्या पढ़ा था, स्कूल एट होम। तो स्कूल एट होम के बारे में आप लोग मुझे बताएंगे कि स्कूल एट होम क्या है। Then आप लोग मुझे किसके बारे में बताएंगे, रामाश्रय के बारे में। रामाश्रय के बारे में आप लोग मुझे अभी क्या करने वाले हो, टाइप करके देने वाले हो। तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, मस्त आगे बढ़ूं मैं, चलो आगे चलते हैं। हाँ, देश का सबसे बड़ा नया डंपिंग यार्ड किशनगढ़, किशनगढ़ में विकसित किया जाएगा। अभी देखो एक बीमारी चली है जिसे बोलते हैं वेडिंग फोटो शूट, हाँ शायद तक वेडिंग फोटो शूट ही बोलते हैं। तो आपने देखा होगा राजस्थान के अंदर एक ऐसी जगह है जो स्विट्जरलैंड की सफ़ेद बर्फ़ की जो वादियां हैं बिल्कुल वैसा ही दिखती है, पर वो ठंडी नहीं है। तो जितना भी, अ, मार्बल इंडस्ट्री का स्लरी होता है ना, वो सारा का सारा वहाँ डंप किया जाता है और वो दूर से देखने पर ऐसा लगता है जैसे कोई आप स्विट्जरलैंड की वादियों में खड़े हो। और उसका इस्तेमाल आजकल वेडिंग फोटो शूट के लिए, वेडिंग फिल्म बनाने के लिए या दूसरी पिक्चर्स की शूटिंग के लिए बहुत ज़्यादा हो रहा है। ये वही किशनगढ़ का डंपिंग यार्ड है जहाँ इसकी बात हो रही है। तो देश का सबसे बड़ा और सबसे नया डंपिंग यार्ड मार्बल की स्लरी का कहाँ बन रहा है, आपके किशनगढ़ के अंदर बन रहा है, ठीक है। फिर देखो तैंतीस नंबर, तैंतीस नंबर से क्वेश्चन आया, अभी आया है अगस्त में। देखो मार्च का Current Affairs है, अगस्त में पूछा है। पोस्टल बडी, देखो एक हम पढ़े थे इलेक्ट्रल बडी, अगर किसी को इलेक्ट्रल बडी याद आ रहा है तो मुझे टाइप करें, अंशदीप का नाम याद आ रहा है तो भी मुझे टाइप करें, और अगर मेरे पूछने को पर आपको याद आ रहा है तो बहुत अच्छी बात, ऐसे ही लगे रहें और इस साल सिलेक्शन लेके ही दम लें, ठीक। तो देखो पोस्टल बडी, राजस्थान निर्वाचन विभाग द्वारा पहली बात पोस्टल एवं होम वोटिंग प्रक्रिया की ऑनलाइन मॉनिटरिंग ऐप तैयार किया है। तो देखो जो लोग होम वोटिंग कर रहे हैं, क्या वोटिंग कर रहे हैं, होम, घर से क्या दे रहे हैं, वोट दे रहे हैं, और जो किससे दे रहे हैं, पोस्टल दे रहे हैं, पोस्टल से क्या दे रहे हैं, वोट। अब चेक तो करना पड़ेगा ना, इसको क्या करना पड़ेगा, चेक, यानी कि क्या देखनी पड़ेगी, मॉनिटरिंग। अब यही मॉनिटरिंग देखने के लिए एक ऐप बनाया है जिसका नाम क्या होता है, पोस्टल बडी। बडी का मतलब दोस्त होता है, है ना। आपने सेना में सुना होगा, बहुत सारे पोस्ट कार्ड में सुना होगा जिसमें, अ, जो सेना के जवान होते हैं वो अपने साथी को साथी नहीं बोलते, बडी बोलते हैं। और आजकल जो जेन जी है, मेरी और आपकी तरह जनरेशन जेड है, जेन जी, तो वो जेन जी भी किस शब्द का इस्तेमाल करती है अपने दोस्त के लिए कि बडी, कि ये मेरा बडी है। तो पोस्टल बडी का मतलब है कि आप पोस्टल से वोट कर रहे हो या फिर आप घर पर बैठ के वोट कर रहे हो, तो उसके मॉनिटरिंग के लिए राजस्थान सरकार ने जो, अ, निर्वाचन विभाग ने जो बनाया है ऐप, उसका नाम क्या है, पोस्टल बडी है। यह ऐप राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र श्री गंगानगर में विकसित किया गया है। क्लियर? तो ये भी ध्यान रखना है कि एनआईसी जो है निक राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र श्री गंगानगर द्वारा इसे विकसित किया गया है। अब चलते हैं आगे, ऑपरेशन अरावली अभियान। अब देखो ऑपरेशन अरावली, ऑपरेशन अरावली कहाँ चल रहा है? भरतपुर जिला प्रशासन द्वारा चलाया जा रहा है। और भरतपुर क्यों? क्योंकि देखो भरतपुर के पास एक बहुत कीमती चीज है, वो है बंशी पहाड़पुर क्षेत्र। और इसी बंसी पहाड़पुर क्षेत्र में बहुत ज्यादा क्या निकलते हैं? गुलाबी पत्थर। इन्हीं गुलाबी पत्थरों का अवैध खनन रोकने के लिए, क्या रोकने के लिए? अवैध खनन रोकने के लिए। आगे चलूं, हाँ, अब देखो आपके सामने क्या फोटोज आ गई हैं, पेपर्स की फोटो आ गई हैं जो अभी जून से लेकर अगस्त के बीच में हुए हैं। स-, अ, इन जून से अगस्त के बीच में जो भी मार्च का Current Affairs पूछा है और फरवरी का Current Affairs पूछा है, गौर से सुनना मेरी बात, अब एकदम अलर्ट हो जाना, इसलिए क्लास पूरी देखनी जरूरी होगी आपके लिए। और अलर्ट क्यों हो जाना? क्योंकि फरवरी और मार्च के क्वेश्चन एक साथ बताने वाली हूँ। पहला क्वेश्चन देखिए, ये वाला बत्तीस नंबर, बत्तीस नंबर क्वेश्चन जो है वो क्या कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये इंडिया के Current Affairs से आया है। भारतीय निर्वाचन आयोग ने अर्जुन पुरस्कार विजेता शीतल देवी को अपना राष्ट्रीय दिव्यांगजन आइकन घोषित किया है। ये स्टेटमेंट गलत है। दूसरा क्या कहा जा रहा है कि पैरा निशानेबाज शीतल देवी ने W S P S para shooting विश्व कप 2024 में 10 metre air rifle S H one में स्वर्ण पदक जीता है। अब एक बात बताइए, 10 metre air rifle S H one में शीतल देवी है या मोना अग्रवाल है? तो कौन सा सही है आपका? सेकंड सही है। तो ये देखो मैंने बताया आपको, ये भी आपका आया है फरवरी मार्च के Current Affairs से, फरवरी मार्च 2024। ठीक, अब अगला कौन सा फरवरी मार्च से आया है? तो ये रहा 35 नंबर क्वेश्चन। अब क्या लिखा हुआ है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। भारतीय निर्वाचन आयोग ने डाक मत पत्रों के लिए एक सुविधा पोर्टल पोस्टल बडी आरंभ किया है। तो क्या डाक मत पत्रों के लिए पोस्टल बडी है? नहीं, वो तो मॉनिटरिंग करने के लिए है। तो पहला गलत है। दूसरा देखें, इस पोर्टल का उपयोग केवल, अब देखो जहां पर भी केवल आ जाता है ना 99% वो स्टेटमेंट रॉन्ग होता है, तो ये तो ऐसे ही रॉन्ग हुआ, पर फिर भी हम पूरा पढ़ेंगे। इस पोर्टल का उपयोग केवल आवश्यक सेवाओं में कार्यरत व्यक्तियों और चुनाव कार्य के लिए नियुक्त मतदाताओं के लिए किया जाएगा? नहीं, ये तो होम वोटिंग और पोस्टल वोटिंग की क्या करता है, आपके मॉनिटरिंग करता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ना तो एक और ना ही दो। फिर देखो ये 36, ये हमने फरवरी में पढ़ा था। अगर आपने फरवरी की क्लास बहुत अच्छे से देखी है तो हमने फरवरी के अंदर पढ़ा था कि जनवरी 2024 में भारत के पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने राजस्थान के किस शहर के लिए वेटलैंड पर रामसर कन्वेंशन के तहत वेटलैंड सिटी प्रमाणन का नामांकन प्रस्तुत किया है। तो हम पढ़े थे ये शहर कौन सा है, उदयपुर है। फिर से भी रिपीट हो सकता है।
फिर देखो, हाँ, अपार आईडी, ये भी हमने फरवरी में पढ़ ली। किसमें पढ़ ली? फरवरी के Current Affairs के अंदर हमने पढ़ ली। हाल ही में नई दिल्ली में अपार एक देश एक छात्र आईडी कार्ड पर एक राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस हुई है। अपार का फुल फॉर्म है, तो अपार का फुल फॉर्म क्या है? Automated permanent academic account registry. ठीक, तो ये सारे क्वेश्चन। अब देखते हैं इस तरफ। हाँ, अब ये देखो 31 नंबर, राज्य के जिला अस्पतालों में हाल ही में स्थापित वृद्धावस्था इकाई, कौन सी है वृद्धावस्था इकाई? तो वो है रामाश्रय। अभी पढ़े हैं हम रामाश्रय, ये मार्च से आया है। किससे आया है? मार्च से आया है। तो देखो, मैं आप लोगों से वादा करती हूँ इस इतने बड़े प्लेटफॉर्म पर जिस पर अभी हम तकरीबन बानवे हजार लोग मौजूद हैं, है ना, बानवे हजार लोग जुड़े हुए हैं। मैं आपको आपकी परीक्षा के हर उस क्षेत्र में मदद करूंगी जहां आप थोड़े क्या हो सकते हो, कमजोर हो सकते हो। Current Affairs का भी मैं आपको सारा पीवाईक्यू करा दूंगी और एक ऐसा बेहतरीन क्लास हम लोगों ने सोचा है, मैंने और सर ने मिलके, जिसके बारे में अभी हम कोई खुलासा नहीं करेंगे। जिस दिन भी उसे ऑन एयर करेंगे उस दिन आपको अपने आप समझ में आएगा, जिसमें हर वो बच्चा जो इसको ये लगता है कि यार मेरे पास ये बुक खरीदने का पैसा नहीं है, वो बुक खरीदने का पैसा नहीं है, वो प्रोग्राम इतना अच्छा हमारा प्रोग्राम होगा जो एकदम सस्टेनेबल होगा, जिसमें सिर्फ आपको हमारी क्लास देखनी होगी और उसी क्लास से आपका 90% पेपर का हर हिस्सा क्या होगा, कवर होगा। उसके बारे में हम अभी आपको ज़्यादा नहीं बताएंगे। जिस दिन लॉन्च करेंगे दिवाली के बाद, वो आपके लिए क्या होगा, एक सरप्राइज होगा। और रीट की क्लासेस भी थ्योरी के हिसाब से आपकी जल्द शुरू होगी लाइव, और उसे भी ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्या करना है, देखना है। अब हम चलते हैं आगे। हाँ देखो ये रहा, ये जनवरी से आया, अभी आया है, सितंबर में पेपर हुआ है। राजस्थान में महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में संयुक्त सैन्य अभ्यास सदा तानसिक, तो सदा तानसिक तो हम बहुत पढ़े थे। भारत के साथ किस देश ने भाग लिया? तो भारत के साथ किस देश ने भाग लिया सदा तानसिक में? तो ये देखो चौथा नंबर आंसर होगा सऊदी अरब। फिर हाँ, उसके बाद प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना, ये भी अपन पढ़ चुके हैं कि प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना के तहत राजस्थान के कितने घरों में सोलर प्लांट स्थापित किए जाएंगे, तो लगभग पांच लाख से अधिक। ये भी हम पढ़े थे फरवरी मार्च में। अब चलते हैं अपन आगे की तरफ। हाँ, फिर देखो ये वाला, हाँ अड़तीस नंबर क्वेश्चन देखिए। अड़तीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है आपको, नौ जनवरी दो हज़ार चौबीस को महावीर प्रसाद सैनी, तो समझ में आया महावीर प्रसाद सैनी दो हज़ार तेईस के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार प्रदान किया गया है, वो किस खेल से संबंधित है? जब मैंने आपको जनवरी का इंटरनेशनल और नेशनल Current Affairs पढ़ाया था उसमें बताया था ये पैरा एथलेटिक्स से है और देवेंद्र झाझड़िया जी के गुरुजी हैं। ठीक, तो ये हमारा जनवरी का Current Affairs, ठीक है, जनवरी दो हज़ार चौबीस। थर्टी नाइन तो देखते ही बता दोगे, राजस्थान के आर्यन सिंह प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार दो हज़ार चौबीस को प्राप्त करने वालों में से एक हैं उन्हें यह किस क्षेत्र के उपलब्धि के लिए प्रदान किया जा रहा है? तो विज्ञान और प्रौद्योगिकी, सही आंसर ये है। तो देखो कितना आसान है Current Affairs पढ़ना। आप अगर रोज की 20-25 न्यूज डालोगे तो महीने के अंत तक वो 300-400 हो जाएगी और 300-400 को बार-बार रिवाइज करना मुश्किल हो जाएगा। ये बहुत लेंदी तरीका है। इससे अच्छा है कि हर एक महीने की शॉर्ट फॉर्म में समझकर एक साथ याद करो और उससे क्या पूछा गया है उसे तैयार करो और आगे क्या पूछा गया जा सकता है उसे तैयार करो, तब तो आप क्या रहोगे, फायदे में रहोगे, वरना फिर भटकाव के लिए तो बहुत रास्ते हैं। ठीक, उसके बाद हम देखते हैं इधर की तरफ। हाँ, ये देखिए, ये हम जनवरी में पढ़े थे, फरवरी में पढ़े थे, सॉरी, ये हम किस में पढ़े थे, फरवरी में। राजस्थान की विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष कौन है वर्तमान में? तो टीकाराम जूली। आप पीडीएफ में पढ़े हैं सब चीज, जिन्होंने क्लास देखी है वो अच्छे से जानते हैं, टीकाराम जूली है। आगे चले, हाँ आगे चलते हैं अब। हाँ अगला देखो, अगला, हाँ अगला ये रहा, ये क्वेश्चन, ये भी आपका फरवरी से आया है। अन्नपूर्णा रसोई योजना के लिए लगभग साढ़े तीन सौ करोड़ का वार्षिक व्यय होगा, ये स्टेटमेंट सही है। प्रधानमंत्री सूर्य उदय योजना के तहत राजस्थान में पंद्रह लाख से अधिक घरों में सोलर प्लांट, नहीं, ये स्टेटमेंट गलत है। तो केवल ए सत्य है, ये आंसर होगा। फिर देखो ये वाला, ये भी हमने पढ़ा था, विश्व आर्द्र भूमि जनवरी में, फरवरी में पढ़ा था, दो फरवरी को। दो हज़ार चौबीस की थीम क्या थी? आर्द्र भूमि और मानव कल्याण, well wetlands and human welfare या ह्यूमन वेलबींग। फिर हम देखते हैं आगे, हाँ बाउंस ऑफ जॉय, ये हम पढ़े थे फरवरी में, बाउंस ऑफ जॉय पढ़ा ना, खुश, खुशी से उछलना है, बाउंस ऑफ जॉय। तो यह नई शिक्षा नीति के अनुरूप राजस्थान के स्कूलों में नवीन शिक्षण शास्त्रीय दृष्टिकोण और मूल्यांकन सुधारों के लिए, नई खेल को बढ़ावा देने के लिए, जंप से याद करना है, खेल को बढ़ावा देने के लिए पहला स्टेटमेंट गलत है। आवश्यकता अंतराल विश्लेषण के आधार पर पूरे राजस्थान में सौ विद्यालयों को इस कार्यक्रम में भाग लेने के लिए चुना गया है, ये सही है। सौ विद्यालय और एक सौ बत्तीस क्या है आपके पीटीआई टीचर। तो कौन सा कथन सही है? तो केवल दो सही है। तो देखो कितने लेवल के अच्छे Current Affairs आपको क्या किए जा रहे हैं, पूछे जा रहे हैं। हाँ, अब लगभग पीडीएफ पूरी हो गई है। तो चलो बहुत अच्छे से हमने मार्च का Current Affairs किया राजस्थान का, फरवरी मार्च के एक साथ क्वेश्चन देखे। अगला हम जो Current Affairs पढ़ेंगे वो अप्रैल का पढ़ेंगे, क्लास शनिवार को आएगी, उसमें भी हम अप्रैल का Current Affairs पढ़ेंगे और जो कुछ भी पीवाईक्यू आए हैं वो सब कुछ सॉल्व करेंगे।
Current affairs को भी पीवाईक्यू से प्रिडिक्ट किया जा सकता है। एक महीने से एक या दो Current Affairs पूछने की संभावनाएं मैक्सिमम रहती है और जब हम पीवाईक्यू देखते हैं तब हम ये समझ जाते हैं कि अगला क्या पूछा जा सकता है। तो क्लास को पूरी देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना, क्लास को लाइक और अपने साथ ही पढ़ने वाले दोस्तों के साथ शेयर करना कतई नहीं भूलें, ताकि आप और मैं ऐसे ही पढ़ते रहें, सिलेक्शन होता रहे, कारवां बढ़ता रहे। और आज शुरुआत में माँ भगवती को याद करना भूल गए थे, तो अब याद कर लेते हैं कि हे देवी, जो भी पढ़ा है उसे पेपर में टपका देना, हमें सही से याद दिला देना ताकि हमारा काम बन जाए। और सबको राधे राधे, नमस्ते और जय श्री राम। तो चलो अब हम मिलेंगे अगली क्लास में। हाँ, और जिन्होंने भी हिंदी खोज प्रतियोगिता दी, बहुत अच्छी बात है कि आपने एक बार पेपर का वो प्रेशर ले लिया, आगे और भी मौके आएंगे तो जरूर से देना, निराश नहीं होना, जितना भी स्कोर रहा निराश नहीं होना, पॉजिटिवली लेना कि भाई हमें और इतना आगे बढ़ना है। और जो भी टेस्ट सीरीज़ खरीद रहे हैं जल्दी से जल्दी टेस्ट सीरीज़ लें ताकि आपको पेपर में कितना सीखना है कितना छोड़ना है इसका अंदेशा पहले से हो जाए। ठीक, तो मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय।